नमस्कार बच्चों, मैं डिम्पल सैनी लेकर आई हूँ आप सभी के लिए संस्कृत की ऑनलाइन क्लास। तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपकी इस क्लास में। बच्चों, हम पढ़ रहे हैं यहाँ पर बिहार बोर्ड टेंथ क्लास संस्कृत, और इसमें अभी हमारी पीयूषम भाग दो चल खत्म हो चुकी है। इसमें अभी हमारी पीयूषम भाग दो खत्म हो चुकी है। अभी हम पढ़ रहे हैं द्रुत पाठाय दो, और द्रुत पाठाय दो में ये जो हमारा चैप्टर है जिसका नाम है भीष्म प्रतिज्ञा। आप सभी जानते हैं कि जो महाभारत की कथा है जिसे पंचम वेद कहा जाता है, पांचवा वेद कहा जाता है, चार वेद हमने पढ़े हैं, जाना है, पढ़े नहीं है, जाना है सिर्फ, है ना। जिसमें पहला है हमारा ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, चार वेद, और पंचम वेद कहा जाता है महाभारत को। आपको याद रखना, क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में जब ग्रंथों की बात की जाती है तो तीन ग्रंथ हैं हमारे, कौन कौन से है? भागवत गीता, श्रीमद् भागवत गीता, रामायण और महाभारत। उसमें से महाभारत को पंचम वेद भी कहा जाता है, ठीक है। अब देखिए, एक चीज मैं आपको बताऊंगी कि भीष्म प्रतिज्ञा, सभी को पता है कि भीष्म प्रतिज्ञा क्या थी। भीष्म जो थे उनका नाम था देवव्रत, और देवव्रत ने एक भीष्म प्रतिज्ञा करी थी, इस कारण से उन्हें पितामह भीष्म भी कहते थे। पितामह कौन होते हैं? एक प्रकार दादा, जो दादाजी होते हैं उन्हें हम पितामह भी कहते हैं। तो ये जो पितामह थे, क्योंकि ये किनके अर्जुन मतलब कौरव और पांडवों के दादा कहे जाते थे, इसलिए इन्हें पितामह कहा जाता था, ठीक है। तो देखिए, मैं आपको बताना चाहूंगी कि जो भीष्म प्रतिज्ञा है उसका क्या अर्थ है। तो भीष्म प्रतिज्ञा ऐसी थी कि देवव्रत जब अविवाहित थे, आ, वैसे देवव्रत ब्रह्मचारी थे, उन्होंने जीवन भर विवाह नहीं किया, लेकिन जिस समय उनकी आयु विवाह की हो चुकी थी उस समय उनके पिता अचानक से बीमार हो गए, और उन्होंने जानने की कोशिश की कि मेरे जो पिताजी है वो बीमार कैसे हो गए हैं, क्योंकि उनकी जो देवव्रत थी उनकी माता की मृत्यु हो चुकी थी। तो उन्होंने सोचा कैसे बीमार हो गए थे, तो उन्होंने ये कहा कि भाई मैं पूछता हूँ, कारण पूछता हूँ। वो अमात्य के पास जाते हैं और पूछते हैं कि भाई क्या कारण, तो वो कहते हैं कि तुम्हारे पिता को एक धीवर की जो कन्या है सत्यवती, उसका आभास हो गया है, उसकी अनुभूति हो गई है, उससे प्रेम हो गया और वो उनसे विवाह करना चाहते हैं। लेकिन धीवर की ये एक शर्त है कि धीवर ये कहना चाहता है कि मेरी पुत्री का जो पुत्र होगा वही अगर राज्याधिकारी बनता है तो मैं विवाह करूंगा, वरना मैं विवाह नहीं करूंगा, क्योंकि आपका एक ज्येष्ठ पुत्र है, अगर उसने विवाह किया तो उसका पुत्र बनेगा राज्याधिकारी, और या तो वो बनेगा और ये वो नहीं बनेगा तो उसका पुत्र बनेगा। तो धीवर को ये शंका थी कि मेरी जो पुत्री है वो, मैं बहुत छोटे तबके का व्यक्ति हूँ और छोटे तबके का व्यक्ति हूँ, इसलिए मेरी पुत्री का कोई हो सकता है कोई भूमिका है या नहीं हो इस राज्य में, तो मैं अगर ये शर्त रखता हूँ तो मेरी पुत्री का जो मूल्य है वो थोड़ा सा मूल्य मतलब मेरी पुत्री की जो अहमियत है वो थोड़ी सी अच्छी हो जाएगी। अब ये बात जब देवव्रत को पता चलती है तो वो जाते धीवर के पास और उनकी पत्नी, उनकी पुत्री का जो हाथ है वो अपने पिता के लिए मांगते हैं। तो वही शर्त वापस आ जाती है उनके सामने।
तो देवव्रत कहता है कि मैं प्रतिज्ञा करता हूँ, मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि मैं आजीवन ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा। तो उस समय वे भीष्म यानी कि भीषण प्रतिज्ञा करते हैं और उस ऐसी प्रचंड प्रतिज्ञा करते हैं, इसलिए उनका नाम होता है भीष्म प्रतिज्ञा कहा जाता है कि मैं आजीवन अविवाहित रहूँगा, मैं विवाह नहीं करूँगा, मैं ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा, चाहे कुछ भी हो जाए, चाहे ये धरती आकाश एक हो जाए, चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन मैं विवाह नहीं करूंगा। तो इसी प्रतिज्ञा को कहा गया है भीष्म प्रतिज्ञा, जो उन्होंने आजीवन निभाई। और आजीवन निभाने के बाद आप देखिए जो कौरव और पांडव थे वो उनकी माता जो सत्यवती थी उनके दो पुत्र थे, उन पुत्रों की संतानें थी ये, जिसमें पांडु और धृतराष्ट्र थे उनके पुत्र। तो राजा पांडु जब स्वर्ग सिधार गए थे तो धृतराष्ट्र ने क्या करा, राज्य गद्दी संभाली और उसके बाद आपको पता है महाभारत का इतना बड़ा युद्ध हुआ था और सभी को अच्छे से पता है। तो बच्चों आज हम यही, ये जो महाभारत काल की जो कथा है उसका जो बीजारोपण है, उस बीजारोपण को पढ़ने वाले। बीजारोपण समझते हैं आप कि महाभारत की कथा या महाभारत का युद्ध, कौरव पांडवों के बीच में जो मतभेद था वो, ये सारी चीजें जो हम पढ़ने वाले, उसका जो मेन स्रोत है, मूल स्रोत है, वो कहाँ से निकला है, वो आज हम यहाँ पर भीष्म प्रतिज्ञा के माध्यम से पढ़ेंगे। तो चलते हैं, स्टार्ट करते हैं। और ये जो चैप्टर है भीष्म प्रतिज्ञा ONE-SHOT में पूरा होने वाला है। आज पूरे चैप्टर को हम हिंदी अनुवाद के साथ में और क्वेश्चन आंसर के साथ में पूरा करने वाले हैं, चाहे कितना भी बड़ा हो, कितना भी समय लगता हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन हम आज इसे पूरा करेंगे। और आप देख भी रहे हैं कि द्रुत पाठाय के जितने भी मतलब चैप्टर है वो सारे के सारे ONE-SHOT में हो रहे हैं, तो ये भी पूरा एक शॉट ONE-SHOT में ही होगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हमारी क्लास जिसका नाम है भीष्म प्रतिज्ञा, यानी कि भीष्म की प्रतिज्ञा। भीष्म कौन थे? पितामह भीष्म, यानी कि देवव्रत, ठीक है। सबसे पहले एज यूजुअल जो हम काम करते हैं वो ये करते हैं कि सबसे पहले चैप्टर की संस्कृत में रीडिंग लगाते हैं, उसके बाद हम बारी बारी से इसका अनुवाद करते हैं। जैसे अब ये एक संवादात्मक पाठ है जिसमें देवव्रत अमात्य के बारे में बातचीत हो रही है, दोनों के बीच में बातचीत हो रही है, फिर धीवर और देवव्रत के बीच में बातचीत हो रही है, तो उन बातचीत को यहाँ पर डायलॉग्स के रूप में, संवाद के रूप में रखा गया और ऐसे ही उनका अनुवाद भी नीचे ही लिखा गया, तो आपको बिल्कुल भी कुछ भी कठिनाई होने वाली नहीं है समझने में, पढ़ने में और उसको क्लियर करने में। तो आज ये सारा आपको याद हो जाएगा। तो शुरू करते हैं। <clears throat> देवव्रत स्वगतम अहो न जाने केन कारणेन अध मे पितृचरणा चिंता विलोक्यन्ते, किं तेषां काचित् शारीरिक पीड़ा अथवा किमपि मानसिक अमात्य समीपं गत्वा पितु शोक कारणं पृच्छामि। पितु पितुश्चिन्ताया अपनयनं तस्य परप्रधानं कर्तव्यं भवति। पिता स्वर्ग पिता धर्म पिता हि परम तत्व, पितरि पिति पितरि प्रीति मापन्ने प्रियन्ते सर्वदेवता। धिकं तम सुतं य पितुरि सिप्तार्थ शमो अपि तत्र प्रतिपादयेत य। जातेन किं तेन सुतेन काम पितुर चिंता ही समुदेर य।
स्थानम अमात्य भवनम। अमात्य आयांत भीष्म दृढ़ा अहो राजकुमार देवव्रत अगम्यताम अलंक्रियतामासन आसनमिदम। देवव्रत प्रणम्य उपविशति। राजकुमार कुतो नाम एतस्मिन्? कुतो नाम एतस्मिन् असमये अत्र आगमनं भवत? देवव्रत अमात्यवर्या अध किमपि नूतनं व्रतं दृष्टा विस्मित मानस तन्मा तन्मास तन्समासाधा समाधानय तन् समाधानय भवत्य समीप समूपो समू समुपागतो अस्मि। अमात्य साश्चर्यं तत् किमपि देवव्रत विद्यमानेष्वपि समस्तेषु सुखसाधनेषु न जाने अध केन हेतुना मम पितृपादा दुःखिता चिन्ताकुलितश्च प्रियन्ते प्रतीयन्ते। तदेतस्य कारण अहं ज्ञातुम् इच्छामि, ज्ञात्वा च तस्य प्रतिकारं कर्तुम् इच्छामि। आगे देखिए, अमात्य उचितमेतेव भवादृशा मार्यपुत्राणां व्रत देवव्रत यद यदि भवन्तः एतस्य कारणं जानन्ति तर्हि तत् प्रकाशनेन अनुग्रहित अनुग्रहितोऽस्मि। अमात्य राजकुमार बाढं जानामि, एतस्य कारणं तु आर्यपुत्र एवास्ति। देवव्रत साश्चर्य अहमेव कारणं? हा धिक्, तत् कथमिव स्पष्टं निगदताम्। अमात्य राजकुमार एकस्मिन् दिने महाराज वनविहार खेलायां यमुना नदी तीरे परिभ्रमति स्म। तदानीं तदानीं दूरादेव स्वशरीरसुगन्धेन निखिलमपि वनं सवासयन्त एका सत्यवती नाम्नी परम सुंदरी धीवर राजकन्या तस्य अकस्मात् दृष्टिपथं गता। तत ततः स्वयस्या अद्भुतेन रूपेण विस्मयजनकेन सुगन्धञ्च मुग्धो महाराजस्तया सह विवाहं विवाहं कर्तुम् असस्थस्य पितरम् अयाचत। देवव्रत ततस्तेन किं किथ कथि ततस्तेन किं कथितम्? अमात्य ततस्तेन कथितं कथितं महाराज ईदृश संबंध अस्य अप्रियो भविष्यात्, पर भवता सह सत्यवता तदेव विवाहं करिष्यामि यदा भवद् अनन्तरम् अस्या एव पुत्रो राजा भाव इति भवान् प्रतिज्ञां कुर्यात्। देवव्रत ततो महाराज किम अवाच किम अवाच? अमात्य ततो महाराज किमपि उत्तरं न दत्तवान्। ततश्च आगत्य कथं ज्येष्ठ पुत्र सत्यवती सुताय राज्यं देयं, प्रतिज्ञा अभावे च कथं सत्यवती लभ्यते इत्येव अहर्निशं चिन्तयति। तस्य चिन्ताया दुःखस्य च कारणं वर्तते।
आगे देखिए देवव्रत, महात्म्य यदि एतान्म एव यति यदि एतावन्मात्रमेव कारणं वर्तते तर्हि सर्वदा अविच अविकारच। अविकारच। इदानीमेव अहं तस्य अपनयनाय उपायं करोमि। प्रणम्य निष्क्रमण। तृतीय दृश्यम। वने धीवर राजस्य समीपे देवव्रतस्य गमनं भवति। धीवर जलनिरीक्षणं परायण तिष्ठति। धीवर देवव्रतं दृष्ट्वा दृढवा स्वगतम्। अहो तेजस्विता तस्य कुमारस्य प्रकटं कुमार, भवतः परिचयम् आगमन कारणं च ज्ञातुम् इच्छामि। देवव्रत दाशराज महाराजस्य शांतनो, शांतनो है ना, ये शांतनो आएगा। दाशराज महाराजस्य शांतनो प्रिय पुत्रो अहं देवव्रत नामा। इदम इदमश्च मम आगमनं कारणम् अस्ति काचित् भवतो दुहिता सत्यवती नाम परम सुंदरी। धीवर, यहाँ आ जाएगा धीवर, है ना। आम अस्ति एका। देवव्रत तया सह विवाहार्थम आकाश अस्माकं तात पादा चिंताकुलम चिंताकुला अस्ति। तद भवान् सत्यवती प्रदानेन महाराज चिंता मुक्तं करोतु इति निवेदनं कर्तुम् अहं भवतः समीपमुपागतो अस्मि। आगे देखिए धीवर महाराज कुमार भवतः पितृश्चिंताया अपनयनस्य अप, उपायस्तु भवतामेव हस्ते वर्तते। देवव्रत तत कथमिव यतो हि महाराज शांतनो पश्चात सत्यवती पुत्र एव यदा राज्याधिकारी भविष्यति तदेव अहं तस्य महाराजेन सह विवाहं करिष्यामि इति मे प्रतिज्ञा अस्ति। भवन्तश्च महाराजश्च ज्येष्ठपुत्रा इति धर्मत एवं राज्याधिकारिणः। ततः कथ अहं सत्यवती पुत्रस्य राज्यलाभं संभावयामि। इयमेव सत्यवती प्रदानेन महती बाधा अस्ति। <clears throat> देवव्रत सदाढं दाशराज इयं काचित् बाधा नास्ति। भवतः प्रत्या प्रतिज्ञा पूरणाय अहं बद्ध परिकरो पद, पर, बद्ध परिकरो अस्मि। महाराज अनन्तरं सत्यवती पुत्र मन राज्याधिकारी भविष्यति इत्य सतत सर्व सर्वशः पुरस्तात् उद्घोषयामि उद्घोषयामि। तद् भवान् निर्भयो वा विवाहाय कृतनिश्चयो भवतु। धीवर सत्यमेतत् नास्ति भवत् प्रतिज्ञा मम संदेहलो संदेहलेशो अपि, परंतु भवत् तदनन्तरं यदि भवत् कश्चित् पुत्रो भवत् प्रतिज्ञा भव प्रतिज्ञा भत कुर्यात् तर्हि सत्यवती पुत्रस्य का गतिः भविष्यति? देवव्रत अस्तु नाम इममपि भवतो भयं संदेह च अहं निर निवारयामि। सत्यवती सत्यवती सुने सुनेरेव राज्याधिकारी भविष्यति इति पूर्व में प्रतिज्ञातं मया। तथापि यदि ते मनसि एतादृशी आशंका वर्तते वर्तते तर्हि पुनरपि अहं भीषणं प्रणं करोमि, यत अहं कदापि विवाह न करिष्यामि। आजीवनं च अखंडित ब्रह्मचर्य व्रत धारयिष्यामि। आगे देखिए बच्चों, और है। अद प्रभृत में दास ब्रह्मचर्य भविष्यति, अपुत्रस्यापि अपुत्रस्यापि में लोका भविष्यन्तशा दिवि। अपि च परित्यजेम लोक त्रैलोक्यम राज्यम देवेषु वा पुनः द्वा यद्वाप्यधिक धिकमेताभ्यां न तु सत्यं कदाचन। त्यजेय पृथ्वी गगनम गणधम आपश्च रसमात्मनम ज्योतिस्तथा त्यजेत रूपम वायु स्पर्श गुणम त्यजेत। प्रभाम समुत्तर समुत्सृजेत को धूमकेतुस्तथैव तथा शाम ताम त्यजेत शब्द यथा तथा आकाश तथा आकाश सोम शीता सुता तजेत। विक्रम व्रत्रः जहाद धर्म जहादश्च धर्मराष्ट्र न त्वहं सत्यमुत्तरश्चु व्यनसेयं कथश्चवं। नेपथ्ये साधुवाद आकाशात् पुष्टवृष्टिश्च भवति। धीवरा बद्धांजलि अहो राजकुमार धन्योऽसि आदर्श पुत्रोऽसि भवादृशेव पुत्रे एवं भारत वसुंधरा आत्मन धन्य धन्य मनुते महानुभाव गम्यतिमिदानीम आचरिदेव अहम महाराजस्य मनोरथम पूरयामि। ठीक है, तो देखिए ये हमारा पूरा चैप्टर संस्कृत में हमने पढ़ लिया है। अब करते हैं हम इसका बारी बारी से अनुवाद। ठीक है, तो अनुवाद हम यहाँ से करेंगे, तो यहाँ हम लिख लेते हैं अनुवाद। इससे क्या पता चल जाएगा हमें क्या करना है कि देवव्रत स्वगतम अहो, स्वगतम यानी कि मन में, मन में है ना, अपने मन में। स्वगतम का मतलब क्या होता है, अपने मन में। अहो न जाने केन कारण, क्या हो न जाने किस कारण से, कारणेन किस कारण से, अध, अध यानी आज, अध है ये आज। देखिए ये जो है ये अध लिखा हुआ है, ठीक है, ये वाला अध यानी नीचे होता है। आज मैं पितृचरना चिंता विलोक्यन्ते यानी कि देखता हूं, देखता हूं कि आज मैं अपने पितृ के चरणों में चिंता देख रहा हूं। किम तेषां काचित शारीरिक पीड़ा अथवा किमपि अथा अथवा कोई भी मानसिक अमात्य समीपम, यानी कि वो देख रहे हैं कि आज मैं अपने पितृ के चित्त, अपने पिता के चरणों में कोई चिंता देख रहा हूँ, और चिंता में ऐसा है कि क्या उनकी कोई शारीरिक पीड़ा है या फिर कोई मानसिक पीड़ा है कि मेरे पिता इधर उधर घूम नहीं रहे हैं। पैरों की चिंता क्या होती है कि आप इधर उधर घूम नहीं रहे हो, कहीं जा नहीं रहे हो, एक ही जगह पर बैठे हो, इसका मतलब आपके पैरों में कोई चिंता है। तो वो जो भीष्म पितामह है यानी कि देवव्रत है, वो सोच रहे हैं अपने पिता के, अपने उनके जो पिता थे शांतनु, उनके बारे में कि मेरे पिता है उनके पैरों में कोई चिंता है, यानी कि या तो उनकी कोई शारीरिक पीड़ा है इसलिए वो एक जगह बैठे, या फिर कोई मानसिक पीड़ा है, ठीक है। मानसिक पीड़ा, अमात्य समीपम, मानसिक पीड़ा समझ रहे हैं, अमात्य समीपम, अमात्य के पास, समीपम यानी कि पास, गतवा जाकर, जाकर पितु, पिता के बारे में, शोक पिता के, पितु यानी पिता के, शोक कारणम पृच्छामि पूछूंगा, क्या हो जाएगा, पूछूंगा, ठीक है। मैं अपने शोक का कारण, उनके दुख का कारण, शोक का कारण मतलब कि दुख का कारण, उनके दुख के कारण को मैं पूछूंगा। पितुश्चिंताया अपनयन लेकर, पिता की चिंता को, पिता की चिंता को, पिता की चिंता को लेकर तस्य पर प्रधानम कर्तव्यम भवति, कि पिता की चिंता मेरे लिए बहुत ही प्रधान कर्तव्य, पहला कार्य है, पहला या प्रथम, प्रथम कार्य है। पिता की चिंता को दूर करना मेरा पहला कार्य है, यानी कि उनको लेना, उनको लेना मेरा प्रथम कार्य है। अब देखिए क्या कहा है देवव्रत स्वयं से, अहो न जाने किस कारण से आज मेरे पिताजी का पैर चिंताकुल और उदासीन दिखाई पड़ रहा है, क्या उनमें कोई शारीरिक पीड़ा अथवा कुछ मानसिक कष्ट है, इसलिए अमात्य के समीप जाकर पिता के शोक का कारण पूछता हूँ और पिता की चिंता दूर करना, उनको खुश करना पुत्र का प्रधान कर्तव्य होता है। ठीक है, यहाँ पर देखिए पिता के लिए एक पुत्र के बलिदान की बात की जा रही है ना। पुत्र ने अपने जीवन का, अपने वैवाहिक जीवन का, अपने गृहस्थ जीवन का बलिदान कर दिया है पिता के सुख के लिए। ये बहुत बड़ा काम होता है। पिता तो हमेशा ही करते हैं, पिता तो अपने बच्चों के लिए हमेशा ही करते हैं, लेकिन ऐसा पुत्र पाना ये बहुत ही नसीब वालों की बात होती है। आगे देखिए बच्चों, पिता स्वर्ग पिता धर्म, कि पिता ही स्वर्ग है और पिता ही धर्म है, पिता ही परम तपा, कि पिता ही स्वर्ग है, पिता ही स्वर्ग है और पिता ही धर्म है। क्या आप धर्म का पालन कर रहे हो तो पिता को जोड़कर करें, स्वर्ग में जाना चाहते हो तो पिता की सेवा करो तो आप स्वर्ग में जा सकते हो। और पिता ही परम तप है, और तपस्या करना चाहते हो तो पिता की सेवा कर लो, वो क्या है, परम तपस्या हो गई है। ठीक है, परम तपस्या।
पितरी प्रीति मानपे प्रियन्ते सर्वदेवता, और पिता में क्या, पिता में ही, पिता में प्रसन्नता आ जाती है। अगर प्रीति मानपे पिता को प्रसन्न करना, पिता में प्रसन्नता है तो देवता भी प्रसन्न है, तो देवता, देवता भी प्रसन्न है। अगर आप पिता को, माता पिता को प्रसन्न रखते हो तो देवता ही प्रसन्न होते हैं कि तुम्हें माता, तुम्हें पिता, तुम्हें बंधु, तुम्हें सखा, कि तुम ही माता और तुम ही पिता वो ईश्वर को कहा गया है। धिक्तम सुतः, धिक्कार है, धिक यानी कि धिक्कार है, तम उस पुत्र को, पुत्र को या जो पितुरी सिप्तार्थ शमो अपि सत्र प्रतिपाद्य, जो पिता को कष्ट देते हैं। पितुरी सिप्तार्थ पिता की प्रसन्नता के लिए, पिता की प्रसन्नता के लिए शमो अपि सक्षम होकर, क्या बोलेंगे, सक्षम यानी कि समर्थ, कि पिता को प्रसन्न करने में समर्थ है, समर्थ होकर भी, होकर भी प्रतिपादित यत, और वे प्रतिपालन नहीं करते हैं, प्रतिपालन नहीं करते हैं। कौन? जो, ठीक है, कि उन पुत्रों को धिक्कार है जो पिता को प्रसन्नता, पिता की प्रसन्नता के लिए सक्षम होने पर भी, समर्थ होने पर भी वे उन्हें समर्थ प्रसन्न नहीं करते हैं। जातेन किम तेन सुतेन काम पितुर चिंता ही समृद्ध रे। अब ये क्या कहा गया है कि जातेन किम तेन सुतेन, कि उस तेन यानी उस पुत्र का, उस पुत्र का क्या काम है, पितुर चिंता ही, उस पुत्र का जातेन यानी कि जन्म लेना, जन्म लेना, कि उस पुत्र का जन्म लेना किस काम का, जो पिता की चिंता को दूर न करे, पिता की चिंता को दूर न करे। यह आ गया जो, यह यानी जो, ठीक है। अब देखिए क्या कहा है कि पिता ही स्वर्ग है, पिता ही धर्म है। कौन कह रहे हैं? देवव्रत कह रहे हैं, अपने मन में कह रहे हैं कि पिता ही स्वर्ग है और पिता ही धर्म है और पिता ही परम तपस्या है और कुछ नहीं है। पिता में प्रसन्नता को देखना ही, मतलब वे कह रहे हैं कि पिता में प्रसन्नता को देखना ही मतलब देवता के समान है। पिता में प्रसन्नता, अगर पिता के अंदर आप प्रसन्न, पिता को प्रसन्न कर देते हो तो आप देवता को प्रसन्न कर रहे हो, ठीक है। दिक्तम सुता, धिक्कार है उस पुत्र को, यह जो पितुर सिप्तायार्थ, पिता की प्रसन्नता के लिए सक्षमो अपि सक्षम है, फिर भी सत्र प्रतिपादयते यह, फिर भी वो उनके लिए कोई कार्य नहीं करता है, उन्हें प्रसन्न करने की कोशिश नहीं करता है। जातेन किम तेन सुतेन कामा, कि उस पुत्र का जन्म लेना या पुत्र का जन्म लेना काम, सुतेन काम, पितुर चिंता ही समुद्रेत य, कि जो जो पुत्र जन्म लेकर भी पिता की प्रसन्नता, पिता को प्रसन्न नहीं कर सकता है, उसका जन्म लेना व्यर्थ बताया गया है। ठीक है, अब करते इसका अनुवाद कि पिता ही स्वर्ग है, पिता ही धर्म है, पिता ही सबसे बड़ा तप है। पिता में प्रीति आने पर सभी देवता प्रसन्न हो जाते हैं और धिक्कार है उस बेटे को जो उस बेटे को जो पिता की प्रसन्नता के लिए सक्षम होकर भी वैसा नहीं कर रहे हैं, और उस बेटे को जन्म लेना ही किस काम का जो पिता को की पिता की चिंता से दूर को पिता को चिंता से उबार नहीं सकता है। क्या जाएगा यहाँ, पिता को चिंता से उबार नहीं सकता है, यानी कि चिंता से दूर नहीं कर सकता उस बेटे को, धिक्कार है, उसका जन्म लेना व्यर्थ है। अब देखते हैं अगला, ये आता है हमारा दूसरा दृश्य। कौन सा दृश्य आता है? द्वितीय दृश्य। तो द्वितीय दृश्य क्या है? स्थानम अमात्य भवनम। अब ये जो स्थान है वो कौन सा है? अमात्य का भवन। कौन सा स्थान है? अमात्य का भवन। अमात्य का भवन, ठीक है। स्थान, जगह कौन सी है? अब देखिए संवादात्मक शैली में लिखा गया और संवादात्मक शैली में ऐसे स्थान के भी मतलब अलग-अलग दृश्य है तो अलग-अलग स्थान बताए गए हैं, ठीक है। तो ये अमात्य का भवन है, उनका घर है। अमात्य कह रहे हैं आयांत भीष्म दृढ़ा के, आयांत भीष्म दृढ़ा के आओ, दृढ़ स्वरूप भीष्म आओ, ठीक है। आयांत अहो राजकुमार देवव्रत आगम आगम्यताम अलंक्रियताम आसीदनम, कि आओ और इस आसन को अलंकृत करो, सुशोभित करो। अलंकृत का मतलब होता है शोभित करो, सुशोभित। अलंकृत का मतलब क्या होता है? सुशोभित करो, ठीक है, सुशोभित करो। किसको? आसन को। इदम इस, ठीक है, इस आसन को सुशोभित करो, इस पर विराज कर। आगे देखिए, देवव्रत प्रणम्य, प्रणाम करके, प्रणाम करके, उपविशति सामने बैठते हैं, सामने बैठते हैं। राजकुमार कुतो नाम एतस्मिन् असमये अत्र आगमनं भवतः, कि आप जो यहाँ पर आए हैं वो क्या आप मतलब आप जो यहाँ पर आए हैं राजकुमार, किस क्या नाम है आपका, कि एतस्मिन् असमय, कि इस असमय यहाँ, अत्र यानी यहाँ, असमय अत्र यानी यहाँ, आगमनम आने का, आने का, भवत आपका, आपका, कुतो क्या, नाम नाम, ठीक है। इस समय एतस्मिन यानी कि इस ठीक है, क्या कह रहे हैं यहाँ पर कि देवव्रत प्रणम्य उपविशति। देवव्रत प्रणाम करके बैठ गए, अमात्य को प्रणाम किया और बैठ गए। और अब वे जो अमात्य वो कह रहे हैं कि राजकुमारा कुतो नाम, क्या नाम है, तस्मिन समय, इस समय यहाँ आग अत्र आगमनम भवतः, कि आप यहाँ आए हैं। आगे देखिए अब इसका अनुवाद करते हैं कि आते भीष्म को देखकर अहो राजकुमार देवव्रत आवे इस आसन की शोभा बढ़ावे, सुशोभित करे। ठीक है, देवव्रत प्रणाम करके बैठता है और राजकुमार क्या कारण है कि इस समय, इस समय पर आपके आने का, आपके आने का क्या कारण है। अब देखिए देवव्रत क्या कह रहे हैं, अमात्यवर्या अद्य, अमात्यवर्या का मतलब होता है अमात्य श्रेष्ठ, अमात्य श्रेष्ठ, अद्य आज, किमपि कुछ, नूतन नई, व्रतम व्रतांत नया व्रतांत, दृष्ट्वा देखकर, विस्मित मानस आश्चर्य से, आश्चर्य से, आश्चर्य मन से, तन समाधानाय उस समाधान से, समाधान के लिए, समाधान के लिए आया आ गया मतलब चतुर्थी लग गई। भवत समीपम आपके पास, भवत यानी आपके, समीपन यानी पास, समुप गतो अस्मि आया हूं, आया हूं। ठीक है, कौन कह रहा है? देवव्रत कह रहे हैं। क्या कह रहे हैं देख लिए, सारे अर्थ लिख लिया है। देवव्रत कह रहे हैं, ये देवव्रत है, देवव्रत कि अमात्य श्रेष्ठ आज कुछ मतलब कुछ नई बात, नया वृतांत देखकर और आश्चर्य मन से मैं आपके पास उस आ, उस वृतांत का समाधान पाने के लिए आया हूं। कौन कह रहा है? देवव्रत कह रहे हैं। किससे कह रहे हैं? अमात्य से कह रहे हैं। यहाँ पर लिखेंगे हम देवव्रत, देवव्रत। ठीक है, अब देवव्रत क्या कह रहे हैं कि अमात्य श्रेष्ठ आज कुछ नई बात देखकर विस्मित मन से उसके समाधान के लिए आपके समीप उपस्थित हुआ हूँ। अब अमात्य कह रहे हैं साश्चर्यम, आश्चर्य के साथ, ततक कीमती, और वह क्या है? अमात्य को तो पता चल गया था, लेकिन वो ऐसे ही कह रहे थे कि भाई बताओ कि वो बात क्या है जिस कारण से आप विस्मित हो, आश्चर्य हो और उसके समाधान का यानी कि उसका हल ढूंढने के लिए मेरे पास आए हो, क्योंकि उन्हें पता नहीं चल रहा था मेरे पिता है जो, जिनके पैर की जो पीड़ा है वो किस कारण से है, उनके पैर की जो चिंता है वो किस कारण से, उन्हें पता नहीं चल रहा था। तो वो आश्चर्य, वो यहाँ पर अमात्य से पूछने के लिए आते, तो अमात्य कहते हैं कि भाई आश्चर्य से कहते हैं कि भाई क्या काम है मुझे बताओ, कि ततः कीमती, आश्चर्य से वह क्या है। देवव्रत विद्यमानेष्वपि, विद्यमानेष्वपि समस्तेषु सुख साधनेषु, की सभी, सभी सुख साधन, सुख साधन विद्यमान है विद्यमान है कि सभी सुख साधन विद्यमान है। न जाने अद केन हेतुना कारण से, केन किस, मम मेरे मम मेरे, पितृपादा पिता के पैर, पिता के पैर, दुखिता दुखी है, चिंता कुले तश्च प्रतियंते और चिंता के कारण, और चिंता कुल, और चिंता कुल, चिंता में व्याकुल व्याकुल प्रतियंते दिख रहे हैं, दिख रहे हैं। तदेतस्य कारण अहम, इसी के इसी के कारण अहम मैं, अहम कारणम ज्ञातुम इच्छामि, जानने की इच्छा रखता हूँ। ज्ञातुम इच्छामि का मतलब क्या होता है? जानने की इच्छा रखता हूँ। ज्ञात्वा यानी कि जानकर, च तस्य उसके, उसके प्रतिकारम उसको दूर करने का, दूर करने का, कर्तुम इच्छामि इच्छा रखता हूँ, इच्छा करता हूँ। देखिए बहुत सारे शब्दार्थ मैंने लिख लिए हैं, तो मुझे नहीं लगता है शब्दार्थ के बाद आपको किसी और ट्रांसलेशन की आवश्यकता है, क्योंकि शब्दार्थ हमारा शब्दकोश बहुत अच्छा है, तो हम इसका ट्रांसलेशन आसानी से कर सकते हैं। ठीक है, तो देवव्रत क्या कह रहे हैं कि विद्यमानेष्वपि, कि समस्तेषु सुख साधनेषु, कि हमारे यहाँ पर बहुत सारे समस्त, एक राजा के घर में वैसे भी समस्त सुख साधन होते हैं, कौन कौन से सुख के साधन है जो नहीं होते हैं। राज परिवार में ऐसा ही होता है कि समस्त सुख संपत्ति वहाँ पर होती है और सारे सुख वहाँ पर विद्यमान होते हैं, कि सारे सुख यहाँ पर विद्यमान है। न जाने अद्य केन हेतुना, लेकिन आज न जाने किस कारण से मेरे पितृपादा दुखिता, मेरे पिता के पैर दुख रहे हैं, चिंता कुले तश्च प्रीतियन्ते, और चिंता से व्याकुल मुझे दिखाई दे रहे हैं। तदेतस्य कारण अहम, और इसी के कारण मैं ज्ञातुम इच्छामि, जानने की इच्छा रखता हूँ, और ज्ञात्वा च तस्य प्रतिकारम कर्तुम इच्छामि, और जानकर उसको दूर करने की इच्छा करता हूँ। देखिए यहाँ पर क्या है, अभी हो गया हमारा अनुवाद कि सारे सुख साधनों के होते हुए भी न जाने आज के किस कारण से मेरे पिताजी का पैर दुखी और चिंताकुल लग रहा है, उसी कारण को जानना चाहता हूँ और जानकर उसे दूर करना भी चाहता हूँ। ठीक है, आगे देखिए बच्चों, अमात्य उचित में उचित मेवेतत भवादृशा दृशाना आर्यपुत्राणाम, कि आप उचित यानी कि उचित ही है, मेव उचित ही है। तद यह भवाद आपके लिए, आप दृशानाम आप जैसे आर्य, आप जैसे आर्य पुत्राणाम पुत्र के लिए, पुत्र के लिए, क्योंकि भारत में आर्य आए थे और आर्य पुत्र थे, वो आर्यों के थे, इसलिए आर्य जो आए थे इसलिए उन्हें आर्य पुत्र कहा जाता है। तो वो कह रहे हैं कि उचित ही है यह आप जैसे आर्य पुत्र के लिए, आर्य आप जैसे आज्ञाकारी आर्य पुत्र के लिए, संस्कारी पुत्र के लिए पिता के बारे में ऐसा सोचना सही है। कौन कह रहे हैं ये? अमात्य कह रहे हैं, ठीक है। आगे चलिए बच्चों, देवव्रत। तद यदि भवन्त एतस्य कारणं जानन्ति, के यदि, तद यानी अतः, अतः यदि भवंत आप, एतस्य इसका, कारण, कारण को, जानन्ति जानते हो, जानते हो, तर्हि तो, तत्प्रकाशन उसे बताकर, उसे बताकर, अनुग्रहितव्यो अस्मि, अस्मि यानी मुझे, अनुग्रहित करिए यानी कि मुझे धन्य करिए, धन्य करिए, ठीक है। वो कह रहे हैं कि अतः तद यदि भवन्ते एतस्य कारणम जानन्ति, कि यदि आप इसका कारण जानते हो, कौन? अमात्य, देवव्रत अमात्य से कह रहे हैं कि यदि आप इसका कारण जानते हो कि मेरे पिता के जो पैर है वो क्यों दुख रहे हैं और उनके पैरों में चिंता दिखाई दे रही है वो क्यों दिखाई दे रही है, तो आप तरही तो तत्प्रकाशन अनुग्रहितव्यो अस्मि, तो फिर आप मुझे उसे बताने की कृपा करिए या उसे बताकर मुझे धन्य करिए, ठीक है। अब चलिए आगे चलते हैं। अब अमात्य क्या कह रहे हैं, देखिए बातचीत बहुत ही अच्छे ढंग से हो रही है, बहुत ही शानदार तरीके से हो रही है। भीष्म की जो प्रतिज्ञा है वो कहाँ पर होने वाली है, उसका यानी कि महाभारत काल का बीजारोपण हम पढ़ रहे हैं। महाभारत काल का बीजारोपण क्यों हुआ है, कैसे हुआ है, वो यहीं से शुरू होता है, इसी कहानी से शुरू होता है, ठीक है। अमात्य राजकुमारम बाढ़म जानामि, के राजकुमार, अमात्य कह रहे कि राजकुमार बाढ़म के अच्छी, अच्छी प्रकार से, बाढ़म का मतलब क्या होता है, अच्छी प्रकार से, जानामि जानता हूँ कि हे राजकुमार मैं तो बहुत अच्छी प्रकार से जानता हूँ, गुरु थे भाई, अंतर्यामी थे वे तो, अंतर्दर्शी थे वे तो, तो वो तो जानेंगे ही, ठीक है। तो अमात्य कह रहे हैं, जो गुरुजी है वो कह रहे हैं कि राजकुमार अच्छी प्रकार से मैं जानता हूँ, एतस्य कारणम तु आर्यपुत्र एवास्ति, कि इसका कारण, इसका कारण हे आर्यपुत्र मैं इसका कारण तो बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, ठीक है।
अमात्य, राजकुमार सही जानता हूँ, इसका कारण तो आर्यपुत्र एवं अस्ति, आर्यपुत्र इसका कारण तो, तू यानी तो, तू यानी तो आर्यपुत्र एव अस्ति, आर्यपुत्र ही, एव यानी ही है कि इसका कारण तो आर्यपुत्र ही है, और आर्यपुत्र कौन है? आप ही है, मैं तो बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ। देवव्रत साश्चर्यम, अब आश्चर्य हो गया, ये पुत्र तो संस्कारी है भाई, मैंने तो अपने पिता से कभी कुछ छल कपट किया ही नहीं, मैंने मेरे पिता को कभी कष्ट पहुंचाने की कोशिश की नहीं है। अब यहाँ पर अमात्य कह रहे हैं कि मैं ही अपने पिता की चिंता का कारण हूँ और मैं ही अपने पिता के दुख का कारण हूँ, तो कैसे हो सकता है? तो आश्चर्य तो होगा। जैसे ही अमात्य ने कहा कि आप ही उनकी चिंता के कारण है, आप ही एकमात्र कारण है, तो यहाँ पर देवव्रत को थोड़ा सा आश्चर्य हुआ। वो कह रहे हैं अहमेव कारणम, कि मैं ही कारण हूँ, अहमेव कि मैं ही, मैं ही, एव यानी यहाँ पर एव है, अहम एव मैं ही कारण हूँ, यानी कि कारण, मैं ही कारण। हाँ दिक तत् कथमिव के हाय धिक्कार है, तत् कथमिव स्टपम स्पष्टम निगदताम, यानी कि अब ये कह रहे हैं तत् कथमिव कि हे मुझे धिक्कार है, मुझे धिक्कार है, और वह कैसे, कथमिव यानी कि कैसे, स्पष्टम निगदताम स्पष्ट करे, क्या बोल रहे हैं, स्पष्ट बताए कि मैं कारण कैसे हूँ, क्योंकि अब देवव्रत को तो पता ही नहीं था कि ऐसी कोई बात है, ठीक है, जो हम आगे पढ़ने वाले हैं, ऐसी कोई, ऐसा कोई वृतांत हुआ है, ऐसा कोई वाकया हुआ है, वो देवव्रत को पता ही नहीं था। वो तो अपने पिता के कारण को, अपने पिता के दुख को लेकर अमात्य के पास गए थे। अब देखिए क्या होता है कि आश्चर्य से मैं ही कारण हूँ, हाय धिक्कार है मुझको, वह किस प्रकार है स्पष्ट करे कि हे मात्य मुझे बताए कि वह कैसे है। अब देखिए अमात्य क्या कह रहे हैं, राजकुमार एकस्मिन दिने महाराज, कि राजकुमार एक दिन महाराज वन विहार खेलयाम, के वन विहार के लिए, वन विहार, विहार का मतलब क्या होता है घूमना, और खेलयाम वन विहार के लिए, के लिए यमुना नदी तीरे, यमुना नदी के किनारे, यमुना नदी तीरे का मतलब क्या होता है, यमुना नदी के किनारे, यमुना नदी के किनारे, तीरे का मतलब क्या होता है किनारे। परिभ्रमति स्मः घूम रहे थे, घूम रहे थे। तदानीम दूरादेव उसी समय, उसी समय दूर से ही, दूर से ही स्वशरीर सुगंधेन अपने शरीर की, अपने शरीर की सुगंध से, सुगंध से निखिलमपि वनम पूरे वन को, पूरे वन को भी सवासियंत सुवासित करती हुई, सुवासित का मतलब सुगंधित करती हुई, सुवासित सुवासित करती हुई एका सत्यवती नामनी, एक सत्यवती नाम की नाम की परम सुंदरी, बहुत सुंदरी, धीवर राजकन्या, धीवर की राजकन्या, तस्य उसकी अकस्मात दृष्टि पथम गता, उस पर अकस्मात अचानक दृष्टि पथम गता, दृष्टि गता चली गई। ततस्वया अद्भुतेन रूपेण, और उसके अद्भुत अद्भुत रूप से, अद्भुत रूप से विस्मय जनकेन, यानी कि जो पिता है, जनकेन क्या होता है, हो गया है पिता, विस्मय, विस्मय यानी कि आश्चर्य, जनकेन, जनकेन यानी कि पिता, पिता के सुगंधनंच मुग्धो, सुगंध से मुग्ध महाराज तस्या सह विवाहम, महाराज उसके साथ विवाह कर्तुम कामनस्तया, करने की कामना से, विवाह करने की कामना से पितरम पिता के, पिता के, पितरम पिता से अयाचत मांगा। ठीक है, अब देखिए बहुत ही अच्छी तरह से बताया है कि राजकुमार, अब वो अमात्य कह रहे हैं, अब जब देवव्रत को पता चल गया है कि मैं ही एक कारण हूँ, तो अब जो अमात्य से पूछा है कि स्पष्ट करे बताए मैं कैसे कारण हूँ, तो अमात्य जो कह रहे हैं कि राजकुमार एकस्मिन दिने, कि हे राजकुमार एक दिन महाराज वन विहार खेलयाम यमुना तीरे परिभ्रमति स्मः, वन विहार यानी कि जंगल में विहार करते हुए यमुना की यमुना नदी के किनारे पर घूम रहे थे। तदानीम दूरादेव स्वशरीर सुगंधेन निखिलमपि वनम स्ववासयन्त एका सत्यवती नामनी परम सुंदरी धीवर राजकन्या तस्य अकस्मात दृष्टि पथम गता। एक उस समय, उस समय दूर से अपने शरीर की सुगंध को पूरे जंगल में फैलाती हुई, अपने शरीर की सुगंध को संपूर्ण जंगल में फैलाती हुई एक सत्यवती नाम की परम सुंदरी धीवर राज की कन्या उस, उस पर अकस्मात अचानक दृष्टि पथम गता, दृष्टि चली गई। ततस्तया उसके अद्भुत, अद्भुतेन रूपेण, उसके अद्भुत रूप से विस्मयजनकेन आश्चर्य से तुम्हारे पिता सुगंध से मुग्ध, सुगंध से मुग्ध होकर महाराज ततस्तया महाराज उसके साथ विवाहम कर्तुम कामस्ततया कामना करने, विवाह करने की कामना से पितरम, पिता से अयाचत मांगने चले गए। यानी कि उस सत्यवती नाम की जो महिला थी, कन्या थी, धीवर राज की कन्या थी, उसको धीवर राज से मांगने चले गए कि मैं तुम्हारे पुत्री के साथ विवाह करना चाहता हूँ। अब देखिए, अब क्या हो रहा है। ये अमात्य ने कहा है कि एक दिन महाराज नौका विहार कर खेलते समय यमुना नदी के तीर पर घूम रहे थे। उस समय दूर से ही अपने शरीर की सुगंध से संपूर्ण वन को सुगंधित करती हुई करती हुई सत्यवती नाम की परम सुंदरी धीवर राज की कन्या अकस्मात उनकी नज़र में आ गई और उसके बाद उसकी अद्भुत रूप और विस्मय पैदा करने वाले सुगंध से मुग्ध महाराज ने उसके साथ विवाह करने की इच्छा से उसके पिता से याचना की याचना की यानी कि उन्हें मांगा। अब देवव्रत कह रहे हैं, ततस्तेन किम कथमिव? तो अब वो कह रहे हैं, इसके बाद उनके द्वारा क्या कहा गया? ततस्तेन, इसके बाद इसके बाद इसके बाद उसके द्वारा, यानी कि धीवर के द्वारा क्या कहा गया? जब पिता ने उनसे सत्यवती का हाथ मांगा तो धीवर ने उन्हें क्या जवाब दिया? तो अमात्य कह रहे हैं, ततस्तेन कथमी कथितम, कि उसने कहा, उसके बाद कहा, इसके बाद कहा, महाराज ईदृश संबंध कस्य अप्रव्यो भविष्यात, कि इस प्रकार का, इस प्रकार का संबंध कैसे कैसे अप्रियो भविष्यात हो सकता है, हो सकेगा। ठीक है? परभवता परभवता सह सत्यवत्या तदेव विवाहं करिष्यामि, परंतु अगर आप, यदि आप सह साथ में सत्यवत्या, सत्यवती के तदेव विवाहम करिष्यामि यदा, कि तदेव तभी विवाह करूँगा करूँगा यदा जब भवंतरम आप अस्या एव पुत्रो के आपका और इसका, कि आपका और इसका ही पुत्र राजा भाव, राजा हो राजा हो, इति भवान प्रतिज्ञा कुर्यात। ऐसी आप प्रतिज्ञा करें। ये कौन कह रहा है? धीवर कह रहा है। अब धीवर अमात्य बता रहे हैं, अमात्य बता रहे हैं कि धीवर ने क्या कहा कि जब देवव्रत ने पूछा कि भाई जब मेरे पिता ने उनसे बोला कि भाई मैं तुम्हारी पुत्री के साथ विवाह करना चाहता हूँ, तो देवव्रत कह रहे हैं कि इसके बाद उसने क्या कहा कि धीवर ने फिर क्या कहा, तो अमात्य कह रहे हैं कि ततस्तेन कथितम, कि इसके बाद कहा कि महाराज ईदृश। अब यहाँ पर महाराज ये जो संबोधन है कौन कह रहा है? धीवर, कि धीवर के द्वारा कहा गया है।
क्या कहा गया है कि ईदृश संबंध कस्य अप्रव्य अप्रियो भविष्यात, कि इस प्रकार का संबंध कैसे प्रिय हो सकेगा? अप्रियो पर भवता सह सत्यवता तदेव, कि यदि आप सत्यवती के साथ में विवाह करना चाहते हैं, करूँगा, अगर मैं करता हूँ कि मैं सत्यवती के साथ आपका विवाह करूँगा, जब कि उसी समय करूँगा जब भवंतर आपका अस्या इसका पुत्र ही राजा भव राजा हो, इति भवान प्रतिज्ञा कुर्यात, ऐसी आप प्रतिज्ञा करें। शर्त रख दी भाई, देखो इसका अनुवाद ये रहा कि इसके बाद उनके द्वारा कहा गया कि महाराज इस प्रकार के संबंध से किसका अप्रिय होगा, परंतु मैं आपके साथ सत्यवती का विवाह तभी करूँगा जब आपके बाद इसका पुत्र राजा होगा, या आप प्रतिज्ञा करें। तो देवव्रत कह रहे हैं ततो महाराज किम अववाच, कि तब महाराज ने क्या बोला, ततो यानी कि इसके बाद, कि इसके पश्चात, इसके पश्चात जब ये सारी बातें सुन रहे हैं, कौन सुन रहा है? देवव्रत सुन रहे हैं। किसके माध्यम से सुन रहे हैं? अमात्य के माध्यम से सुन रहे हैं। और अमात्य से प्रश्न करते जा रहे हैं कि भाई इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद क्या हुआ, ठीक है। ये दूसरा दृश्य चल रहा है हमारा, और ये दृश्य कब है? अमात्य के भवन का चल रहा है कि वहां पर वार्तालाप हो रहा है दोनों का, और दोनों वार्तालाप करते हुए प्रश्न उत्तर कर रहे हैं। तो देवव्रत कह रहे हैं कि इसके बाद महाराज ने क्या बोला, तो अमात्य कह रहे हैं कि ततो महाराज किमपि उत्तरम न दत्तवान, कि उसके पश्चात, ततो का मतलब क्या होता है? पश्चात, महाराज किमपि कोई भी, महाराज ने कोई भी उत्तर नहीं, उत्तर नहीं दिया, कि महाराज ने इसके बाद कोई उत्तर नहीं दिया, क्योंकि उन्हें तो पता था कि मेरा एक ज्येष्ठ पुत्र है, देवव्रत है, उसके होते हुए मैं सत्यवती से उत्पन्न पुत्र को कैसे राजा बना सकता हूँ, तो उन्हें पता था, इसलिए उन्होंने किसी प्रकार का कोई उत्तर नहीं दिया। ततश्चतः आगत्य, और उसके बाद आकर, आकर कथम ज्येष्ठ, अब उन्होंने ये देखा कि कथम ज्येष्ठ पुत्र, किस प्रकार बड़े पुत्र सत्यवती सुताय राज्यम देयम, के उन्होंने देखा कि जब ज्येष्ठ पुत्र है तो कैसे मैं सत्यवती के पुत्र को, सत्यवती के पुत्र के लिए राज्यम देयम, राज्य देने के लिए, राज्य राज देने की प्रतिज्ञा भावे, प्रतिज्ञा करता हूँ, प्रतिज्ञा करता हूँ। च कथम सत्यवती लभ्यन्ते इत्येव अहर्निशम चिंतयति, और कैसे सत्यवती को, और च यानी और, कैसे सत्यवती को प्राप्त किया जाए, प्राप्त किया जाए, ऐसा ही ऐसा ही अहर्निशम रात दिन, अहर्निशम का मतलब क्या होता है? दिन रात या रात दिन, ठीक है। चिंतयति सोचते हैं, सोचते हैं, तस्य चिंताया दुखस्य च कारणम वर्तते, इसलिए ये ही चिंता ही उनके दुख का कारण है। अब दुख का कारण पता चल गया है कि वे, उन्होंने सोच लिया है, उन्होंने सत्यवती के जो पिता है धीवर राज, उसको कोई उत्तर नहीं दिया है कि मैं विवाह करूंगा नहीं करूंगा, या मैं इस शर्त का पालन करूंगा नहीं करूंगा। और क्योंकि उन्हें पता है कि मैं कैसे अपने ज्येष्ठ पुत्र को छोड़कर और सत्यवती के पुत्र को राज देने की प्रतिज्ञा करता हूँ, और एक ये बात भी सोच रहे हैं कि मैं कैसे सत्यवती को प्राप्त करूँ। दिन रात ये बातें सोचकर चिंता में व्याकुल होते हुए वे उनकी ये जो दुख का कारण है वो यही चिंता है। अमात्य, इसके बाद महाराज ने कुछ भी उत्तर नहीं दिया और इसके बाद आकर कैसे ज्येष्ठ पुत्र को छोड़कर सत्यवती पुत्र को राज देना इस प्रतिज्ञा के अभाव में, और कैसे सत्यवती को पाया जा सकता है, इसी विषय में दिन रात चिंतन करते रहते हैं और यही उनकी चिंता का और दुख का कारण है। ठीक है, अब भाई देखिए देवव्रत को दुख का कारण पता चल गया। किससे पता चला? अमात्य से मालूम चल गया कि मेरे पिता का दुख का कारण क्या है, चिंता का कारण क्या है, मेरे पिता के पैरों का जो कारण है, दुख का कारण, पैर की जो चिंता है वो क्यों है। ठीक है, अब देखिए वो क्या कह रहे हैं देवव्रत। महात्मय यदि एवा एतावन मात्रा में कारणम वर्तते, के एकमात्र एकमात्र यही कारण है, कारण है, तरही तो सर्वथा अविकारज, यानी कि मतलब बिना कारण का, इदानी में और इसी से, इदानी में इसी समय ही, समय ही मैं, अहम यानी मैं, तस्य उसका, अपनयन उपायम करोमि, उसे लाने का, उसे लाने का उपाय, उपाय करता हूँ, करता हूँ। ठीक है, देवव्रत कह रहे हैं कि महात्मा यदि एकमात्र यही कारण है तो ये कोई बड़ा कारण नहीं है, ये बहुत ही छोटा सा कारण है और इसमें ज़्यादा सोचना नहीं है। इदानी में अहम, इसी समय मैं उसको लाने का उपाय करता हूँ। वो किसको कह के जाते हैं? देवव्रत अमात्य को कहकर जाते हैं। ठीक है, प्रणम्य निष्क्रमान, और प्रणाम करके निकल जाते हैं। अब ये रहा इसका अनुवाद कि हे महामंत्री, यदि मात्र इतना ही कारण है तो इसके लिए कुछ नहीं करना है, इसी समय मैं उसको दूर करने का उपाय करता हूँ, और प्रणाम करके निकलता है। अब आता है यहाँ पर हमारा तृतीय दृश्यम, यानी कि तीसरा दृश्य। अब दो दृश्य हमारे पूरे हो चुके हैं। पहला दृश्य क्या था? राजमहल का, जहां पर देवव्रत ने अपने पिता को दुखी अवस्था में देखा। दूसरा दृश्य था हमारा अमात्य यानी कि महामंत्री के घर का, और महामंत्री के घर पर पूरा वार्तालाप हुआ। वहां से उन्हें पता चला कि मेरे पिता के दुख का कारण क्या है। अब तीसरा दृश्य आते हैं जब जहां पर क्या चीज है ये देखते हैं कि वने धीवर राज्य से समीपे देवव्रतस्य गमनम भवति।
कि वन में, वन में धीवर राजस्य, धीवर राज के, राज के पास देवव्रतस्य, देवव्रत का, देवव्रत का गमन जाना होता है, भवती यानी होता है, ठीक है। धीवर जल निरीक्षणम, जल निरीक्षण कर रहा है, जल निरीक्षण, निरीक्षण परायण तिष्ठति करते हुए वहां स्थित है, स्थित है। अब देखिए क्या हो रहा है कि वन में जब धीवर राज के पास देवव्रत का जाना होता है, अब ये वन का दृश्य आ गया है। कहाँ का? वन का, यानी कि जंगल का। पहला दृश्य था राजमहल का, दूसरा दृश्य था अमात्य के घर का, तीसरा दृश्य कौन सा है? वन का, जंगल का। तो जंगल में जो धीवर राज है उसके पास में देवव्रत जब जाते हैं और धीवर राज क्या कर रहे हैं, जल का निरीक्षण कर रहे हैं और निरीक्षण करके उसके पास में बैठे हैं, ठीक है। धीवर देवव्रतम दृष्ट्वा, देवव्रत को देखकर, दृष्ट्वा यानी कि देखकर, स्वगतम अपने मन में, अपने मन में, अपने मन में कह रहे हैं, अहो तेजस्विता अस्य, कि तेजस्वी, तेजस्वी, अहो तेजस्वी, ठीक है, तेजस्वी, अस्य यह, कुमारस्य कुमार का, कुमार का, प्रकटम प्रकट, कुमार भवत परिचयम आगमनम कारणम च ज्ञातुम इच्छामि, कि आपका, आपका परिचय, परिचय आने का कारण, आने का कारण और जानने की इच्छा रखता हूँ। तो धीवर क्या कह रहे देखिए, सबसे पहले तो देखा उन्होंने देवव्रत को कि भाई देवव्रत आ रहे हैं, और देवव्रत कैसे थे? महातेजस्वी थे, क्योंकि एक राजा थे, राजपुत्र थे, महातेजस्वी होने के साथ में बहुत ही ज़्यादा ऐसे ओजस्वी स्वभाव के थे। ओजस्वी उनका जो चेहरा था वो भी ऐसा चमकीला सा। तो एक राजा को देखना, एक सामान्य मनुष्य का राजा को देखना बहुत ही बड़ी बात होती है, ठीक है। तो वे जो देवव्रत को देखते हैं और अपने मन में विचार करते हैं, अपने मन में सोच रहे हैं। कौन सोच रहा है? ये धीवर सोच रहे हैं। धीवर कौन है? सत्यवती के पिता, जिनसे देवव्रत के पिता ने उनकी पुत्री का हाथ मांगा था। अब यहाँ पर उनकी पिता की चिंता को दूर करने के लिए देवव्रत स्वयं धीवर के पास आ गए। अब धीवर से कह रहे हैं, अब देखिए क्या कहते हैं, उससे पहले हम यहाँ बात करते हैं धीवर की, कि धीवर अपन आ, किसे, देवव्रत को देखकर और अपने मन में अहो तेजस्विता अस्य, यह बहुत ही तेजस्वी है, कुमारस्य कुमार का प्रकट होना, कि ऐसे तेजस्वी कुमार का प्रकट होना, है ना। वो मन में सोचते हैं कि अहो अरे ऐसे तेजस्वी कुमार का मेरे सामने प्रकट होना, ठीक है। कुमार, वह कह रहे हैं कुमार भवत परिचयम, कि हे कुमार फिर वह प्रकट रूप से प्रकट होना और फिर वे कहते हैं कि हे कुमार, भवत परिचयम आगमनम कारणम चम ज्ञातुम इच्छामि, क्या आपका परिचय और आपके आने का कारण दोनों जानने की इच्छा रखता हूँ। कौन कह रहे हैं ये? धीवर कह रहे हैं, देवव्रत से कह रहे हैं कि आपका, हे कुमार, आपका परिचय और आपके आने का कारण क्या आप यहाँ क्यों आए हैं उसको मैं जानना चाहता हूँ। आगे देखिए बच्चों कि वन में धीवर राज के समीप देवव्रत का जाना और पुकारना धीवर जल निरीक्षण में लगा है। धीवर देवव्रत को देखकर अपने आप में इस राजकुमार की तेजस्विता तो अजीब है, प्रकट होकर कुमार आपका परिचय और आने का कारण जानना चाहता हूँ या जानने की इच्छा रखता हूँ। देवव्रत दाशराज महाराज से शांतनु प्रिय पुरो अहम देवव्रत नामा इदश्च मम आगमन कारणम अस्ति काचित भवतो दुहिता सत्यवती नाम परम सुंदरी। के महाराज दाशराज, ये कौन है यहाँ पर? देवव्रत किसको कह रहे हैं? यहाँ धीवर को कह रहे हैं। धीवर को क्या कह रहे हैं? दाशराज, ठीक है, दाशराज कह रहे हैं। महाराजस्य के महाराज के, महाराज शांतनु के, किसके? शांतनु के प्रिय पुत्र अहम, के प्रिय पुत्र शांतनु का प्रिय पुत्र हूँ, ठीक है। मैं देवव्रत नाम, मेरा नाम क्या है? देवव्रत, ठीक है। इदश्च यह मम के यहाँ और यहाँ मेरा आगमन कारणम, मेरे आने का, आने का कारण है कि अस्ति है काचिद के कोई भवतो आपकी दुहिता पुत्री सत्यवती नाम परम सुंदरी, कि मेरे आने का क्या क्या कारण है? आपकी परम सुंदरी सत्यवती नाम की जो कन्या है वो मेरे आने का कारण है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि हे दाशराज, महाराज का प्रिय पुत्र देवव्रत मेरा नाम है और यह है मेरे आगमन का कारण, आपकी कोई सत्यवती नाम की परम सुंदरी कन्या है, यह मेरा आने का कारण है, ठीक है। आगे देखिए बच्चों, यहाँ जाएगा धीवर। आम अस्ति एका, हाँ एक है कि मेरी एक कन्या है, ठीक है। देवव्रत तया सह विवाहार्थम अस्माकं तात पादा चिंताकुला सन्ति, कि तया उसके सह साथ में विवाहार्थम विवाह के लिए, विवाह के लिए अस्माकम हमारे तातपादा पिता के पैर, पिता के पैर चिंताकुला व्याकुल है। तद भवान सत्यवती प्रदानेन महाराज चिंता मुक्त करोतु, के अब आप, आप सत्यवती को, सत्यवती को प्रदान करके महाराज की चिंता को, महाराज को चिंता से मुक्त करे मुक्त करे। लोट लकार आ गया है। इति निवेदनम कर्तुम, ऐसा निवेदन करता हूँ। अहम यानी मैं, भवतः समीप मुपोगतो अस्मि। और इसी इसी कारण से आपके आपके समीप उपस्थित हूँ। अब ये धीवर से देवव्रत क्या कह रहे हैं? देखिए, एक पुत्र है पिता के लिए, उनके पिता की विवाह के लिए एक लड़की का हाथ मांगने गए हैं, एक कन्या का हाथ मांगने गए हैं, अपने पिता के विवाह का प्रस्ताव लेकर गए हैं। किसके पास? धीवर के पास, ठीक है। तो धीवर से कह रहे हैं कि तया सह विवाहार्थम अस्माकं पात पादा चिंता कुला संति, कि उसके साथ विवाह के लिए मेरे पिता यानी हमारे पिता के चरण चरण चिंताकुल है, हमारे पिता के जो पैर है वो चिंताकुल है, व्याकुल है। तद भवान, इसलिए आप सत्यवती प्रदानेन, सत्यवती को प्रदान करके महाराज को चिंता मुक्त करें। इति निवेदनम, ऐसा निवेदन करता हूँ मैं, अहम भवतः समीप मुपागतो अस्मि, और इसीलिए मैं आपके समीप उपस्थित हुआ हूँ, ठीक है। ये रहा इसका अनुवाद। आगे चलते धीवर, महाराज कुमार भवत पितृश्चिंताया अपनयस्य उपायस्तु भवतामेव हस्ते वर्तते, कि महाराज कुमार आपकी चिंता, आपके पिता की चिंता को दूर करना, अपनयस्य यानी कि दूर करना, कि आपकी चिंता को दूर करने का उपाय, उपाय अस्तु भवात में, आप में ही, आप में ही हस्ते, आपके ही हाथ में है, ठीक है। क्या कह रहे हैं कि हे महाराज कुमार, हे महाराज के राजकुमार, आपके पिता की चिंता को, आपके पिता की चिंता को दूर करने का उपाय आपके ही हाथ में है, ठीक है, बता दिया। आगे देखिए, ये इसका अनुवाद हो गया है। तो देवव्रत कह रहे हैं तथा कथमिव, वह किस प्रकार से है बताइए भाई, क्योंकि धीवर ने यही बात कही थी कि आपका ज्येष्ठ पुत्र है भाई, वह राजा बनेगा, तो मेरे पुत्री का जो पुत्र है उसका क्या अधिकार होगा। तो यहाँ पर सीधा धीवर ने सामने ही बोल दिया है देवव्रत के कि त, कि आप ही, मतलब आपके, आपके द्वारा ही इस समस्या का हल हो सकता है, आपके पिता की चिंता को दूर करना आपके हाथ में है। तो वह कह रहे हैं किस प्रकार से, कथ तथा कथम ही, और वह किस प्रकार से हो सकता है। तो धीवर कह रहा है यतो ही महाराज शांतनु पश्चात सत्यवती पुत्र एवं यदा राज्याधिकारी भविष्यति, कि यदि, यदि महाराज शांतनु के बाद, के बाद सत्यवती का पुत्र, सत्यवती का पुत्र ही एवं यानी ही जब, जब राज्याधिकारी भविष्यति होगा, तदेव तब ही अहम मैं तस्या उसका महाराजेन महाराज के महाराज के सह साथ मैं विवाह करिष्यामि करूंगा। इति मे प्रतिज्ञा अस्ति, और यही मेरी प्रतिज्ञा है। अब ये कौन कह रहे हैं? धीवर कह रहे हैं कि यदि महाराज शांतनु के बाद सत्यवती का पुत्र ही जब राज्याधिकारी होगा तभी मैं उसका महाराज के साथ में विवाह करूंगा, यह मेरी प्रतिज्ञा है। ठीक है। भवन्तश्च महाराजश्च ज्येष्ठ पुत्रा इति, कि आप और आप, च यानी और, और भवंत यानी आप, और आप महाराज के, महाराज के बड़े पुत्र, महाराज के बड़े पुत्र हो भाई। किसके बारे में कह रहे हैं ये? देवव्रत के बारे में कह रहे हैं कि ज्येष्ठ का मतलब क्या होता है बड़े, और अनुज का मतलब क्या होता है छोटे। ठीक है, ज्येष्ठ और अनुज, बड़े पुत्र हो। इति धर्मता एवं राज्याधिकारिणी, और यह, यह धर्म के अनुसार, धर्म के अनुसार आप ही राज्य के अधिकारी हो। Thank you sir. आप ही राज्य के अधिकारी हो। ठीक है। तथा कथा हम, तो फिर किस प्रकार से, कैसे मैं सत्यवती पुत्रस्य राज्य लाभम, तो सत्यवती के पुत्र का राज्य लाभ क्या होगा? राज्य लाभ यानी कि राज्य लाभ कैसे होगा? संभव यानी होगा। ठीक है, कैसे संभव, राज्य लाभ संभव होगा। इयमेव, और यही सत्यवती प्रदानेन महती बाधा अस्ति, कि यही सत्यवती को देने की, देने की बड़ी बड़ी बाधा है कि आप ज्येष्ठ पुत्र है भाई, और धर्म के अनुसार आपका ही सबसे पहला हक बनता है कि आप ही राज्य को ग्रहण करेंगे, और अगर आप राज्य को ग्रहण करेंगे तो फिर सत्यवती के पुत्र का क्या होगा और उसका लाभ कैसे संभव होगा। तो यही कारण है कि यही सबसे बड़ा कारण है कि सत्यवती को प्रदान करने में आप ही बाधा स्वरूप मेरे सामने आ रहे हैं। कौन कह रहा है? ये धीवर कह रहा है कि यतो ही महाराज शांतनु पश्चात सत्यवती पुत्र के, या यदि महाराज शांतनु के बाद सत्यवती का पुत्र ही जब राज्याधिकारी होगा, राज्याधिकारी होगा तभी मैं उसका विवाह महाराज के साथ में करूंगा, ये मेरी प्रतिज्ञा है। और आप भवंत महाराज के ज्येष्ठ पुत्र हो और धर्म के अनुसार आप राज्य के अधिकारी हो। तथा कथा अहम सत्यवती पुत्र से राज्य लाभ, तो फिर मेरे सत्यवती के पुत्र का राज्य लाभ कैसे संभव होगा? इयमेव सत्यमति प्रदानेन, और यही सत्यवती को देने में सबसे बड़ी बाधा हो रही है। ठीक है, अब देखिए ये हो गया हमारा पूरा अनुवाद। आप इसको अनुवाद को देखेंगे कि यही कि महाराज शांतनु के पश्चात सत्यवती का पुत्र ही जब राज्य अधिकारी होगा तब ही मैं उसकी महाराज के साथ विवाह करूंगा, और यही मेरी प्रतिज्ञा है। आप महाराज के ज्येष्ठ पुत्र हैं और धार्मिक रूप से आप ही राज्य के अधिकारी हैं।
इसलिए मैं सत्यवती पुत्र के राज, राज्य लाभ की, यहाँ आ गया लाभ की संभावना कैसे मान लूं, और यही सत्यवती प्रदान के मार्ग में बड़ी बाधा आ रही है। ठीक है, आगे चलते बच्चों देखिए, अब देखिए देवव्रत क्या कह रहे हैं कि जब धीवर ने अपनी सारी बात बता दी कि सत्यवती को देने न देने का क्या कारण है, अब देवव्रत क्या कह रहे हैं कि सदाढ़्यम दाशराज, सदाढ़्यम, सदाढ़्यम का मतलब होता है दृढ़ता से, दृढ़ता से यानी कि दृढ़ स्वर में। जब उन्होंने देवव्रत को ही एकमात्र एक बात बताइए कि जब हम, हमें ही एकमात्र किसी कारण, किसी बाधा का कारण मान लिया जाता है तो हमें फिर कैसा लगता है। तो देवव्रत को ऐसा कुछ फील हुआ होगा, कुछ अनुभव हुआ होगा, उस अनुभव से उनके स्वर में थोड़ी सी दृढ़ता आ गई। दृढ़ता मतलब ऐसा पक्का एक दृढ़ विश्वास आ गया और विश्वास से वो कुछ करना चाह रहे थे वो यहाँ पर वो कर रहे हैं कि दृढ़ सा, दृढ़ता से दाशराज, दाशराज कौन थे यहाँ पर, धीवर के लिए कहा जाता है धीवर। इयम काचित बाधा नास्ति, कि यह कोई बाधा नहीं है, कि यह कोई, कोई रुकावट या बाधा नास्ति नहीं है। ठीक है, भवत आप प्रतिज्ञा पूर्णाय अहम बद्ध परिकरो अस्मि, कि मुझे भवत, भवत यानी आपकी, आपकी प्रतिज्ञा पूर्णाय, प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए, पूरी करने के लिए अहम मैं बद्ध परिकरो अस्मि मतलब प्रयत्नशील हूं, संकल्पशील हूं। ठीक है, महाराज अनंतरम सत्यवती पुत्र मन राज्याधिकारी, पुत्र मन राज्याधिकारी भविष्यति, कि महाराज के बाद, अनंतरम का मतलब होता है महाराज के बाद, सत्यवती का पुत्र, पुत्र ही राज्याधिकारी होगा। इत्यतः शतत सर्वशा, और यह सौ बार, शतत यानी कि सौ बार, सर्वशा सभी, सभी पुरस्तात के सामने, सभी के सामने उद्घोषयामि बोल चुका हूँ, बोलता हूँ। ठीक है, तद भवान निर्भयो, तब आप निर्भय, निर्भयो यानी कि निर्भय होकर, निर्भयता से वाह विवाह, विवाह के लिए, विवाह के लिए कृत निश्चयो भवति, के निश्चय करे, निश्चय हो, भवतु यानी निश्चय हो, निश्चिंत हो जाओ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर देवव्रत क्या कह रहे हैं, दृढ़ता से। जब धीवर ने कह दिया कि आप ही एकमात्र कारण हो और मैं कैसे, जब मेरे सत्यवती का पुत्र उसका भविष्य संभव नहीं है कि वो राजा बन जाए, क्योंकि आप अभी हो और आप बड़े हो, धर्म के धार्मिक रूप के अनुसार आपका ही राज्याभिषेक होना चाहिए, तो फिर मैं अपने पुत्री के पुत्र का जो सपना देख रहा हूँ वो कैसे पूरा होगा। तो यहाँ पर देवव्रत अब उन्हें सांत्वना देते हुए कह रहे हैं, दृढ़ता से अपने स्वर में दृढ़ता लाते और कहते हैं कि महाराज, हे दशराज, कि हे दाशराज धीवर, अयम काचित बाधा नास्ति, यह कोई बाधा नहीं है। भवत प्रतिज्ञा पूर्ण अहम बद्ध परिकरो अस्मि, कि आपकी प्रतिज्ञा को पूरी करने के लिए मैं दृढ़ संकल्प हूँ या दृढ़ संकल्पशील हूँ। महाराज अनंतरम, महाराज के बाद सत्यवती पुत्र मन राज्याधिकारी भविष्यति, कि सत्यवती का पुत्र ही राज्य का अधिकारी होगा। इत्यतः यह मैंने, इत्यतः शततः सर्वसा के सौ बार सभी पुरस्तात के सामने उद्घोषयामी उद्घोषणा की है। तद भवान तब आप निर्भयो व विवाह के निर्भीक होकर होकर विवाह के लिए कृत निश्चयो भवतु के निश्चय कर लीजिए, ठीक है, कि आप निश्चय हो जाइए विवाह के लिए, अब निर्भय होकर विवाह कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर यह आ गया हमारा हिंदी में कि दृढ़ स्वर में दाशराज यह कोई बाधा नहीं है, आपकी प्रतिज्ञा पूरी करने के लिए मैं दृढ़ संकल्प हूँ। महाराज के बाद सत्यवती का पुत्र ही राज्याधिकारी होगा, यह मैं सैकड़ों बार सबों के सामने उद्घोषणा करता हूँ, इसलिए आप निर्भय होकर विवाह के लिए निश्चय कर लें। अब देखिए भाई धीवर विवाह करते नहीं करते है ना, ये देखा जा रहा है। आगे देखिए, सत्यमेतत् नास्ति भवत प्रतिज्ञायां मम संदेहलेशो अपि, परंतु भवंतरम यदि भवत कश्चित पुत्रो भवत प्रतिज्ञा भत कुर्यात तर्हि सत्यवती पुत्र से का गति भविष्यति। देखिए बहुत बड़ी बात बोल दी यहाँ पर धीवर ने, क्या कहा है, सत्यमेतत्, एतत् यानी कि यह, सत्य यानी कि सत्य है, ठीक है, यह सत्य है। नास्ति भवत प्रतिज्ञाया मम, कि नहीं है, नहीं है भवत आपकी प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा में मेरा, मम यानी मेरा, संदेह लेशो, लेश मात्र संदेह, लेश मात्र संदेह। यहाँ क्या कह रहा है कि सत्य है, सत्यमेतत् यानी कि सत्य है, नास्ति भवत प्रतिज्ञा मम संदेह लेशो मात्र अपि, कि मुझे आपकी प्रतिज्ञा में लेश मात्र थोड़ा सा भी संदेह नहीं है कि आपने जो प्रतिज्ञा करी है बिल्कुल सही करी है और आप प्रतिज्ञा में दृढ़ संकल्प रहते हो, दृढ़बद्ध रहते हो, मुझे पता है। लेकिन परंतु, परंतु यानी कि लेकिन, परंतु यानी लेकिन, भवंतरः, लेकिन भवंतरः आपके बाद, आपके बाद यदि भवतः आपका कश्चित कोई पुत्र पुत्र भवत प्रतिज्ञा भतः आपकी प्रतिज्ञा को भतः भंग कुर्यात करता है करता है, तरही तो तरही तो सत्य सत्यवती पुत्रस्य, सत्यवती पुत्र का की क्या गति, क्या दशा भविष्यति होगी। देखिए, बहुत अच्छी बात पूछी है, क्वेश्चन मार्क आएगा यहाँ पर कि सत्य सत्य में तथा कि सत्य है कि मुझे आपकी प्रतिज्ञा में संदेह, लेश मात्र भी कोई शंका नहीं है, कोई संदेह नहीं है, लेकिन भवंतरः आपके बाद यदि भवत कश्चित पुत्रो, यदि आपका कोई पुत्र भवत प्रतिज्ञा भंग, अगर आपकी प्रतिज्ञा को तोड़कर भंग करके भंग करता है तो सत्यवती के पुत्र की क्या गति होगी, उसकी क्या दशा होगी। फिर सत्यवती के पुत्र को कौन राज्य का अधिकारी बनाएगा, ठीक है, क्योंकि आप, आप बड़े हो, आपका विवाह हो जाएगा, आपका पुत्र होगा तो आपके पुत्र का अधिकार होगा। सत्यवती का पुत्र तो कब बड़ा होगा और कब राज्य का अधिकारी होगा, ठीक है, तो आपके पुत्र का अधिकार होगा क्योंकि आप बड़े हो, ठीक है। तो पहले यही होता था कि जो ज्येष्ठ पुत्र होता था, यानी कि जो बड़ा पुत्र होता था, उसका पुत्र ही राज्य का अधिकारी होगा, होता था, उत्तराधिकारी होता था। ये एक धार्मिक नियम चलता था, इसमें कोई भी आ, किसी प्रकार का आक्षेप नहीं कर सकता था, ठीक है। तो यही बात होती थी। तो आगे देखिए क्या कह रहे हैं कि धीवर, यह सत्य है, आपकी प्रतिज्ञा में मेरा तनिक भी संदेह नहीं है, परंतु आपके बाद यदि आपका कोई पुत्र आपकी प्रतिज्ञा भंग कर दिया तो सत्यवती के पुत्र की क्या गति होगी। अब देखिए यहाँ देवव्रत क्या कह रहे हैं कि अस्तु नाम इमपि भवतो भयम संदेह च अहम निवारयामि। इमपि अस्तु यानी कि होगा, नाम नहीं होगा, कि ऐसा नहीं होगा, इमपि इमपि ऐसा भी, ऐसा भी नहीं होगा, भवतो भयम संदेह च अहम निवारयामि, कि आपके, आपके भय को, भय और च यानी और, संदेह को, संदेह को, भय और संदेह को, संदेह को अहम मैं निवारयामि दूर करता हूँ, दूर करता हूँ, ठीक है। सत्यवती सुनुरेव राज्य अधिकारी भविष्यति, कि सत्यवती का ही पुत्र राज्य का अधिकारी होगा। इति पूर्वमेव, ऐसा, ऐसा पहले ही, पूर्व में पहले ही प्रतिज्ञातम मया, मेरे द्वारा, मेरे द्वारा प्रतिज्ञा की गई है, ठीक है, मेरे द्वारा प्रतिज्ञा की गई है। तथापि फिर भी, फिर भी यदि ते मनसी एतादृशी, यदि मन से, मन में इस प्रकार की, इस प्रकार की आशंका वर्तते, आशंका है, आशंका है, तरही, तरही तो पुनरपि फिर से, फिर से अहम मैं भीषणम प्रणम करोमि, कि भीषण, भीषण प्रतिज्ञा करता हूँ, करता हूँ। यत अहम कदापि, कि मैं कभी भी, कभी भी विवाह न करिष्यामि, विवाह, विवाह नहीं करूँगा। अब देखिए ये प्रतिज्ञा कर ली है। आजीवनम पूरे जीवन, पूरे जीवन च और, और अखंडित, अखंडित यानी कि बिना तोड़े, अखंडित ब्रह्मचर्य व्रत, ब्रह्मचर्य व्रत को, ब्रह्मचर्य व्रत को धारिष्यामि, धारण करता हूँ, धारण करता हूँ। ठीक है, यहाँ देखिए अब धीवर को विश्वास दिलाने के लिए, ताकि वो अपनी पुत्री का विवाह उनके पिता के साथ कर ले, देवव्रत के पिता के साथ कर ले, इसलिए विश्वास दिलाने के लिए देखिए वो क्या क्या कहते हैं कि देवव्रत कह रहे हैं कि अस्तु नाम, वो कह रहे हैं कि धीवर ने कहा कि भाई अगर आपका पुत्र हुआ और आपका पुत्र ने आपके बाद, आप हो तब तक तो चलो कुछ नहीं होगा, लेकिन आपके बाद यदि आपके पुत्र ने में वो राज्याधिकार हो गया, उसका राज्याधिकार हो गया, तो सत्यवती के पुत्र का क्या होगा, उसकी गति क्या होगी? तो वो कह रहे हैं कि ऐसा नहीं होगा, भवतो आपके भय और संदेह का मैं निवारण करता हूँ, कि आपके भय और संदेह का जो संदेह हो रहा है आपके मन में, उसको मैं दूर करता हूँ। सत्यवती का पुत्र ही, सत्यवती का पुत्र ही राज्याधिकारी होगा इति, ऐसा पूर्व में पहले ही प्रतिज्ञातम मया, मेरे द्वारा प्रतिज्ञा कर दी गई है। तथापि फिर भी यदि ते मनसी एतादृशी, यदि आपके मन में इस प्रकार की आशंका वर्तते, आशंका है, तरही तो पुनरपि फिर से अहम भीषणम प्रणम करोमि, तो मैं भीषण प्रतिज्ञा करता हूँ। अगर आपके मन में फिर से ऐसी कोई आशंका है तो मैं वापस से भीषण प्रतिज्ञा करता हूँ कि यत अहम कदापि विवाह न करिष्यामि, कि मैं कभी भी विवाह नहीं करूंगा। आजीवनम च और आजीवनम आजीवन अखंडित ब्रह्मचर्य व्रतम धारिष्यामि, और अखंड ब्रह्मचर्य का को धारण करूंगा। मैं कभी भी विवाह नहीं करूंगा और वैवाहिक बंधन में और सांसारिक बंधनों में मैं नहीं रहूंगा। ठीक है, ये किसने प्रतिज्ञा करी है, किन्होंने करी है, देवव्रत ने करी है। और कैसी करी है, भीषण। ठीक है, कैसी करी है, भीषण प्रतिज्ञा करी है।
अब देखिए इसका अनुवाद कि ऐसा नहीं होगा, यह भी आपका भय और संदेह को मैं दूर कर देता हूँ। सत्यवती के पुत्र ही राज, राज्याधिकारी होगा, ऐसा मेरे द्वारा पहले प्रतिज्ञा की जा चुकी है। और इसके बाद भी यदि आपके मन में इस प्रकार की कोई शंका है तो मैं पुनः भीषण प्रण करता हूँ कि कभी भी विवाह नहीं करूँगा और आजीवन अखंड ब्रह्मचर्य व्रत धारण करूँगा। अब देखिए आगे क्या होता है कि अध प्रभर्त में दाश ब्रह्मचर्य भविष्यति अपुत्रस्यापि में लोका भविष्यंत शयंता दिवी। कि हे दाशराज, आज दिन में मैं, कि हे दाशराज, आज प्रभर्त यानी कि आज, अध यानी आज, प्रभर्त यानी कि दिन में, दिन में दाश ब्रह्मचर्य भविष्यति, कि आज दिन से ही, अभी से मैं ब्रह्मचर्य को धारण करता हूँ। अपुत्रस्यापि, बिना पुत्र के भी, बिना पुत्र के भी मैं लोका, लोक होगा, स्वर्ग, ठीक है। कि क्या कह रहे हैं यहाँ पर भी देखिए, ऐसा कहा जाता है कि बिना पुत्र के कोई व्यक्ति स्वर्ग को प्राप्त नहीं कर सकता, क्योंकि ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा गया है कि पुत्र अगर है और पुत्र तर्पण करता है, पितृ तर्पण करता है या पिंडदान करता है तो ही वह जो पिता है वो पुत्र, जो पिता है वो स्वर्ग को प्राप्त करता है, ऐसा माना जाता है। लेकिन भीष्म ने क्या कहा है कि मैं, मतलब मैं दिन में ही, आज से ही ब्रह्मचर्य को धारण करता हूँ और बिना अपुत्र स्यापि, बिना पुत्र के भी मैं लोका भविष्यन्या दिवी, कि मैं स्वर्ग को प्राप्त करूंगा, कि मुझे, कि बिना पुत्र का भी मुझे अक्षय स्वर्ग लोक प्राप्त होगा, कि मैं ऐसा ब्रह्मचर्य का व्रत धारण करूंगा कि मैं स्वर्ग को प्राप्त हूं, मैं ऐसा अपने जीवन में कार्य करूंगा। और भी अपि च, और भी आगे देखिए, परित्यजम त्रिलोक्य, परित्यजम का मतलब होता है छोड़ दूंगा, छोड़ दूंगा, त्रिलोक्य तीनों लोकों को, तीनों लोकों को, के राज्य को, देवेशु वा पुनः और देवों को, तदाप्यधिमेका धिक मेताभ्याम न तो सत्य कदाचन, और, और न ही, न तो सत्यम कदाचन, और ये कभी भी असत्य नहीं होगी, असत्य नहीं होगी, कदाचन कभी भी, कभी भी। और ये जो मेरी प्रतिज्ञा है वो कभी भी असत्य, ये जो सत्य प्रतिज्ञा है वो असत्य कभी भी साबित नहीं होगी। त्यजित पृथ्वी, ये पृथ्वी को छोड़ता हूँ, गनधनम आपश्च रसत्मात्मन, त्यजित छोड़ दे, छोड़ दे, पृथ्वी गणधनम गंध को, कि पृथ्वी अपनी गंध को त्याग दे, आपश्च और रसत्मात्मन, और जल और जल अपने रस को त्याग दे, अपनी आत्मा रूपी आत्मा रूपी जो रस है उसको त्याग दे। ज्योतिष तथा त्यजेत रूपम, वायु स्पर्श गुणम त्यजेत, कि जो ज्योति है प्रकाश अपने रूप को त्याग दे, अपने रूप को त्याग दे, और वायु स्पर्श गुण को, स्पर्श गुण को त्याग दे। ठीक है, अब देखिए किस तरह से धीवर को विश्वास दिलाने का प्रयत्न कर रहे हैं कि मैं तीनों लोगों के राज्य को छोड़ दूंगा, उस देवत्व को छोड़ दूंगा, ठीक है, सभी, और मैं सत्य, जो मैं सत्य बोल रहा हूँ वो कभी भी असत्य नहीं होगा। उसके लिए वो कह रहे हैं कि चाहे पृथ्वी अपनी गंध को छोड़ दे या त्याग दे, या जल अपने अंदर समाहित रस, यानी अपनी जल के अंदर जो एक रस होता है, एक आनंद होता है, उस आनंद को त्याग दे। जल का कोई आ, स्वाद ही ना, वैसे जल का कोई स्वाद नहीं होता, लेकिन जो एक रस होता है जिससे हमें हमारी प्यास बुझती है, उस रस, उस आत्मा को त्याग दे। चाहे प्रकाश अपने रूप को त्याग दे, चाहे वायु अपने स्पर्श को त्याग दे। प्रभाम समुत्वेजो धूमकेतु, प्रभाम, प्रभा क्या है? सूर्य, सृजेजो यानी कि सूर्य नहीं, यहाँ पर आ जाएगा कि सूर्य अपनी, सूर्य अपनी प्रभा, प्रभा यानी कि चमक, चमक को त्याग दे। धूमकेतु स्थिता उष्मा, उष्मा यानी गर्मी, और जो धूमकेतु है वो अपनी गर्मी को त्याग दे। धूमकेतु, धूमकेतु अपनी गर्मी को त्याग दे। चदे त्यजित शब्द तथा आकाश के, आकाश अपने शब्द को त्याग दे, आकाश अपने शब्द को त्याग दे, त्याग दे। सोमशुता शीताशुताम, और जो शीत है, जो शीत है वो अपने सोम को त्याग दे, सोम रस को त्याग दे। ठीक है। विक्रम रहता जगरात, विक्रम रहता जगहात धर्म जहात धर्मराष्ट्र, यानी कि जो इंद्र है, इंद्र है अपना पराक्रम त्याग दे, और धर्मराज, धर्मराज, धर्मराट, ये क्या हो गया? धर्मराज, धर्म का त्याग दे, धर्म को त्याग दे। ठीक है, सभी सभी को त्याग दे। न त्वम न त्वहम त्वहम सत्य मुस्तिस्त्रु व्यसने कथम च, लेकिन नहीं, नहीं मैं सत्य का, त्याग करूँगा। वसयन कथम च, कभी भी। ठीक है कि मैं कभी भी सत्य का त्याग नहीं करूँगा, जो मैंने प्रतिज्ञा करी है वो उसका त्याग मैं कभी नहीं करूँगा। तो वो क्या कह रहे हैं कि पृथ्वी चाहे अपनी गंध को छोड़ दे, आपस च रसमात्मन, जल अपनी रस को छोड़ दे, त्याग दे, और प्रकाश अपने रूप को त्याग दे, और वायु अपने स्पर्श को त्याग दे, सूर्य अपनी चमक को त्याग दे, और धूमकेतु अपनी गर्मी को त्याग दे, आकाश अपने शब्द को त्याग दे, और जो शीत है वो अपने सोम को त्याग दे, इंद्र अपने पराक्रम को त्याग दे, और धर्मराज अपने धर्म को त्याग दे। लेकिन अहम न तो हम सत्यमुत्सृष्टु, लेकिन मैं अपने सत्य से कभी भी नहीं हिलूंगा। व्यसनेयम कथम च, कुछ भी हो जाए मैं अपने सत्य पर अडिग रहूंगा। ये कौन कह रहा है? देवव्रत कह रहे हैं। तो वो क्या कह रहे हैं कि इससे भी अधिक बात तो मैं पुनः घोषणा करता हूँ कि तीनों लोकों को छोड़ सकता हूँ, देवलोक में स्थान का त्याग कर सकता हूँ, फिर यह राज्य क्या है? लेकिन मेरी सत्य प्रतिज्ञा कभी असत्य नहीं होगी। भले ही पृथ्वी गंध को छोड़ दे, जल अपने रस का परित्याग कर दे, प्रकाश अपना रूप त्याग दे, वायु अपना स्पर्श गुण त्याग दे, सूर्य अपनी प्रभा त्याग दे, धूमकेतु अपनी गर्मी त्याग दे, आकाश शब्द को त्याग दे, इंद्र अपना पराक्रम त्याग दे, धर्मराज अपना धर्म छोड़ दे, लेकिन मैंने जो आपको सत्य कहा है वह कभी असत्य नहीं होगा, वो कभी भी झूठ साबित नहीं होगा। नेपथ्य साधुवत आकाशात पुष्ट वृष्टि भवती, कि नेपथ्य, नेपथ्य क्या होता है? एक पर्दा होता है, ठीक है। आप, आपको पता है कि जब ऐसे इस प्रकार के प्ले किए जाते हैं, एक्ट किए जाते हैं, तो पर्दा लगा होता है, उसको क्या बोलते हैं? नेपथ्य बोलते हैं। कि साधुवद, साधुवद का मतलब होता है धन्य हो, धन्य हो, हाँ, आकाशात, आकाश से, आकाश से, ठीक है, पंचमी विभक्ति एक वचन, पृष्ठ वृष्टि भी च, और पुष्ट यानी कि पुष्प वर्षा, पुष्प वर्षा भवती होती है, ठीक है। नेपथ्य से आवाज आती है, क्या आता है? धन्य हो, और आकाश से पुष्प की वर्षा होती है। आगे देखिए, धीवर बद्धांजलि, बद्धांजलि किसे बोलते हैं? ऐसे हाथों को ऐसे जोड़कर, हाथ को ऐसे जोड़कर, उसको बोलते हैं बद्धांजलि। अंजलि यानी हमारी हथेलियां, हथेलियों को बद्ध कर दिया, जोड़ दिया, तो हाथों को जोड़कर। अहो राजकुमार, हे राजकुमार, धन्यो असी के धन्य हो, धन्यो असी के धन्य हो, हे राजकुमार धन्य हो। आदर्श पुत्र असी के आदर्श पुत्र हो, कि तुम कैसे हो? आदर्श पुत्र हो। भवादृशेरेव पुत्र के क्या कह रहे हैं? आप जैसे पुत्र से, भवात यानी कि आप, रेशे जैसे, से ही पुत्रे, पुत्र से इयम यह भारत वसुंधरा, भारत भूमि, भारत भूमि आत्मानम की आत्मा, आत्मा धन्य धान्य मनुते, धन्य हो गई है, धन्य हो गई है। महानुभाव के महानुभाव गम्य, गम्यता इदानीम, महानुभाव इदानीम गम्यता यानी कि जाए इस समय, चरितादेव, चरितादेव अहम कि शीघ्र ही, शीघ्र ही मैं महाराज से मनोरथम इच्छा या मनोकामना, मनोकामना पूरयामि पूरा करता हूँ, पूरा करता हूँ, ठीक है, महाराज की। अब देखिए धीवर क्या कह रहे हैं, जब देवव्रत ने कह दिया, प्रण ले लिया कि चाहे कुछ भी हो जाए इस संसार में, लेकिन मैंने जो सत्य कहा है वो कभी भी झूठ साबित नहीं होगा, मैं अपने सत्य पर अडिग रहूंगा, ठीक है। तो वे क्या कर रहे हैं, धीवर है जो हाथ जोड़कर कह रहे हैं कि अहो महाराजकुमार, कि हे राजकुमार, धन्य होसी, कि धन्य हो आप, आदर्श पुत्र होसी, कि आप आदर्श पुत्र हो, भवान दृश्य रे पुत्र इयम भारत वसुंधरा आत्मन धन्य धान्य मनुते, कि आप जैसे पुत्र के कारण ही यह भारत भूमि की आत्मा है वो धन्य हो गई है। महानुभाव के हे महानुभाव, गम्यत, गम्यता इदानीम, कि आप इस समय आप जाए, चरिता देव शीघ्र ही अहम मैं महाराज की का मनोकामना पूरा करता हूँ, महाराज की मनोकामना को पूरा करूंगा। इसका मतलब है सत्यवती का विवाह महाराज शांतनु से करवाने के लिए तैयार हो गए और इतनी बड़ी भीषण प्रतिज्ञा के बाद, ठीक है। तो हाथ जोड़कर हे राजकुमार तुम धन्य हो, आदर्श पुत्र हो, आप जैसे पुत्र से भारत भूमि अपने आप को धन्य धान्य मानती है। महानुभाव इस समय आप जाए, शीघ्र में ही मैं महाराज के मनोरथ को पूरा करता हूँ। तो ये बच्चों यहाँ आपका पूरा चैप्टर हो गया है, क्योंकि जो भीष्म की प्रतिज्ञा थी वो पूरी हो चुकी है। बस यहाँ से फिर सत्यवती का विवाह महाराज शांतनु से हो जाता है और शांतनु के दो पुत्र होते हैं, एक का नाम पांडु होता है, पांडव जो होते हैं राजा पांडु, और दूसरे होते हैं धृतराष्ट्र। और राजा पांडु होते हैं वो अल्पायु में उनकी मृत्यु हो जाती है और उनके पांच पुत्र होते हैं। और जो धृतराष्ट्र होते हैं वो आंखों से अंधे होते हैं और उनके सौ पुत्र होते हैं। और आपको पता है उसके बाद का जो महाभारत काल है वो इसी कथा से शुरू होता है। तो लेकिन अंत तक जो भीष्म है यानी कि देवव्रत है वो मृत्युशैया पर पड़े होते हैं, शरशैया पर पड़े होते हैं, लेकिन ब्रह्मचर्य का पूर्ण रूप से पालन किए हुए होते हैं। और कौन सा स्थान प्राप्त होता है उन्हें? स्वर्ग प्राप्त होता है। तो ये हमारी आज भीष्म प्रतिज्ञा पूरी हो गई है। अब चलते बच्चों हम यहाँ पर हमारे प्रश्न उत्तर की तरफ, ठीक है। ये हमारा ONE-SHOT में पूरा होने वाला है और जल्दी ही खत्म हो जाएगा।
पहला प्रश्न है, प्राचीन काल में शिष्यों को क्या कहा जाता था? क्या कहा जाता था? छात्र, ब्रह्मचारी, धनुर्धारी, अंतेवासी, उन्हें ब्रह्मचारी कहा जाता था। और देखिए मैं छात्रों के बारे में बताऊंगी कि हमारे सनातन हिंदू धर्म में क्या होता था कि सोलह संस्कार होते थे। सोलह संस्कार में एक आश्रम व्यवस्था होती थी। क्या होती थी? आश्रम व्यवस्था। और ये चार प्रकार की होती थी। पहला होती थी ब्रह्मचर्य आश्रम। कौन सा आश्रम होता था? ब्रह्मचर्य आश्रम। दूसरा होता था हमारा गृहस्थाश्रम। नंबर तीन का होता था यहाँ पर वानप्रस्थ आश्रम, ठीक है। और नंबर चार का होता था संन्यास आश्रम, ठीक है। अब इसमें क्या होता था, ये होते थे क्योंकि हमारे यहाँ पर सनातन हिंदू धर्म में जो आयु मानी जाती थी वो सौ वर्ष मानी जाती थी और सौ वर्ष को चार भागों में बांट दिया जाता था, पच्चीस पच्चीस पच्चीस। ऐसा कहा जाता था कि ब्रह्मचर्य यानी कि 25 वर्ष 25 वर्ष तक आपको विद्या अध्ययन करना है, छात्र बन के रहना, उसको कहते थे ब्रह्मचर्य। तो जो विद्या अध्ययन करते थे, गुरुवास में रहते थे, गुरु के चरणों में रहते थे, तो उन्हें क्या कहा जाता था? ये ब्रह्मचर्य कहा जाता था। उसके बाद 25 से 50 वर्ष की आयु में वे गृहस्थाश्रम में प्रवेश करते थे, जहां उनका विवाह होता था, राज्याभिषेक होता था, राजकाज का काम संभालते थे। उसके बाद जब उनके पुत्र पुत्री हो जाते थे, बड़े हो जाते थे, तब वे उनके पुत्र पुत्री का पचहत्तर वर्ष की आयु में राज्याभिषेक करके और वे वन वन की तरफ प्रस्थान करते थे। वन की तरफ प्रस्थान करने के बाद में वे क्या करते थे? दीन दुखियों की मदद करते थे, जन सामान्य की मदद करते थे, जो भी जन कल्याण का काम होते थे वो कर, वो सारे काम करते थे। उसके बाद में आता था जब वे 75 वर्ष के पूरे हो जाते थे, उसके बाद में जो बाकी के 25 वर्ष बचते थे या जितने भी बचते थे वो क्या करते थे, संन्यास आश्रम यानी कि पूर्ण रूप से संन्यास ले लेते थे और ईश्वर भक्ति में अपना ध्यान लगाते थे और तपस्या करते थे, बस ईश्वर के चरणों में अपने वास को ढूंढते थे। तो इस तरह से यह आश्रम व्यवस्था थे और यह आश्रम व्यवस्था हमारे सोलह संस्कारों में बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज है, ठीक है। तो इसी को यहाँ बताया गया है कि प्राचीन काल में शिष्यों को क्या कहा जाता था, ब्रह्मचर्य का पालन करते थे इसलिए उन्हें ब्रह्मचारी कहा जाता था। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर टू है कि ब्रह्मचर्य पालन करने की प्रतिज्ञा किसने की थी? कि अब ये जो ब्रह्मचर्य पालन किया था कि आपको ब्रह्मचर्य का मतलब था कि वैवाहिक जीवन से आपको दूर रहना है, सांसारिक चीजों से आपको दूर रहना है। तो वो सांसारिक चीजों से वो दूर रहे थे। कौन रहे थे? भीष्म पितामह, देवव्रत रहे थे। तो यहाँ कौन आएंगे? यहाँ पर देखिए शांतनु, युधिष्ठिर, देवव्रत या अर्जुन। तो कौन रहे थे भाई? आजीवन ब्रह्मचर्य का पालन करने की आजीवन जो प्रतिज्ञा करी थी वो क्या किसने की थी? देवव्रत ने की थी। चले आगे क्वेश्चन नंबर तीन।
सत्यवती किसकी कन्या थी? महामंत्री की, धीवर की, राजा की, किसी की नहीं, बिल्कुल धीवर की कन्या थी। क्वेश्चन नंबर चार आता है, किसका पुत्र राज्याधिकारी होगा? किसका होगा? पार्वती का, लक्ष्मी का, सत्यवती का, किसी का नहीं। और ये किसके बारे में बात की जा रही थी? यहाँ पर सत्यवती के पुत्र की बात की जा रही थी। तो हमारा जो आंसर आएगा वो क्या आएगा? सत्यवती आएगा। आगे चलते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर फाइव, महाराज के ज्येष्ठ पुत्र कौन थे? ज्येष्ठ का मतलब क्या होता है? बड़ा। और देखिए यहाँ पर हम बड़े और छोटे की बात करते हैं तो ये तो हो गया हमारा बड़ा और ये हो गया हमारा छोटा। और दूसरा आता है यहाँ पर ज्येष्ठ यानी कि बड़ा और अनुज, अनुज यानी कि छोटा। आपको ध्यान में रखना है ज्येष्ठ का विलोम शब्द क्या होता है? अनुज होता है। तो महाराज के ज्येष्ठ पुत्र कौन थे? तो महाराज के ज्येष्ठ पुत्र थे हमारे देवव्रत। आगे चलते क्वेश्चन नंबर सिक्स कि देवव्रत किसका पुत्र था? शांतनु का, युधिष्ठिर का, कर्ण का, अर्जुन का? बिल्कुल नहीं। ये युधिष्ठिर, कर्ण और अर्जुन ये तो सब उनके पौत्र थे। कौन थे? पौत्र, पोते थे और पुत्र थे वो शांतनु के। आगे चलते बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन, देवव्रत की प्रतिज्ञा थी, क्या थी? पांडवों से युद्ध करना, हस्तिनापुर का राजा बनना, पिता की सेवा करना या जीवन भर अविवाहित रहना। तो यही उनकी प्रतिज्ञा थी कि आजीवन ब्रह्मचर्य का पालन करना यानी कि अविवाहित रहना। अब आते हैं संस्कृत में आते हैं हमारे क्वेश्चन कि देवव्रत क आसीत, कि देवव्रत कौन थे? कौरवराज, शांतनु पुत्र, महाबली या विद्वान? वो थे यहाँ पर शांतनु पुत्र, शांतनु के महाराजा शांतनु के पुत्र थे। आगे देखिए सत्यवती कस्य दुहिता, दुहिता का मतलब क्या होता है? पुत्री। कि सत्यवती किसकी पुत्री थी? तो दाशराजस्य धीवरस्य, पांडुराजस्य, पांडुपुत्रस्य या दुर्योधनस्य, किसी में भी नहीं है। दासराजस्य धीवरस्य वो पुत्री थी उनकी, ठीक है। आगे देखिए दास राज्यस्य धीवरस्य दुहिता आसित कौन थी? दास राज्यस्य धीवरस्य दुहिता कौन थी? परम सुंदरी, सत्यवती, राज्ञी या सत्य सत्यमवती। यहाँ पर देखिए परम सुंदरी तो थी लेकिन उसका नाम क्या था? सत्यवती था, ठीक है। क्या नाम था? सत्यवती था। अब इसमें कंफ्यूज मत हो जाइएगा, सत्यवमती, सत्यवमती नहीं सत्यवती था। क्वेश्चन नंबर फोर है पितु चिंताया अपनयम तस्य प्रसादनम च कस्य कर्तव्य भवति, कि पिता की चिंता को दूर करने के लिए वे प्रसादनम च कस्य कर्तव्य भवति, कि किसका पुत्र उनको दूर करने के लिए कि, किसका दायित्व होता है, कौन पिता की चिंता को दूर करता है? जना राजस्य पुत्र से मंत्री, कि लोग करते हैं, राजा करता है, पुत्र करता है, मंत्री करता है, पुत्र करता है। पिता की चिंता को दूर कौन करता है? पुत्र करता है।
अब देखिए क्वेश्चन आता है, ये हमारे बुक के क्वेश्चन है कि देवव्रत का आसित, तो आपको पूरा लिखना है, देवव्रत महाराज से शांतनु प्रिय ज्येष्ठ च पुत्र आसित, प्रिय और बड़े पुत्र थे, महाराज शांतनु के प्रिय और बड़े पुत्र थे। ठीक है, आगे देखिए, देवव्रत का प्रतिज्ञा अकरोत, देवव्रत ने क्या प्रतिज्ञा करी थी? तो देवव्रत प्रतिज्ञा अकरोत यत की अहम अहम राज्य अधिकारी न भविष्यामि, कि मैं राज्य का अधिकारी नहीं होऊंगा, विवाह न करिष्यामि, विवाह नहीं करूंगा, आजीवनम अखंडित ब्रह्मचर्य व्रतम च धारिष्यामि, और आजीवन ब्रह्मचर्य का अखंडित ब्रह्मचर्य व्रत का धारण करूंगा। ये उन्होंने प्रतिज्ञा करी थी। क्वेश्चन नंबर थर्ड है हमारा, सत्यवती कस्य दुहिता आसित? तो सत्यवती दास राज्य से दुहिता आसित। ठीक है, ये देखिए बच्चों, हमारा ये ONE-SHOT में आज पूरा चैप्टर कंप्लीट हो गया है, जिसका नाम है भीष्म प्रतिज्ञा। भीष्म की प्रतिज्ञा देख ली है, क्योंकि देवव्रत ने जो भीषण प्रति-, प्रतिज्ञा करी थी, इस कारण से उनकी प्रतिज्ञा का नाम क्या हो गया है, भीष्म। और भीष्म देवव्रत को भीष्म क्यों कहा जाने वाला लगा? क्योंकि उन्होंने भीषण प्रतिज्ञा करी थी। तो भीष्म प्रतिज्ञा को पूरा पढ़ लिया है, क्वेश्चन आंसर भी देख लिया है। तो आज का चैप्टर हमारा यहीं पर समाप्त होता है। ठीक है, तो बच्चों आ, आज की क्लास हमारी यहीं पर समाप्त होती है। अगली क्लास में नए चैप्टर के साथ में फिर से हाजिर होते हैं। तब तक के लिए thank you.